Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audioverse. Astral Pet chapter 541 से 550। सुदृढ़ीकरण। जानवर राजा, क्या कोई महान युद्ध पालतू योद्धा आ गया है? कमांडिंग सेंटर के अंदर लोग एक दूसरे की आंखों में खुशी देखकर अवाक आश्चर्य से एक दूसरे को देख रहे थे। एक प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा उनकी सहायता के लिए आया था। आखिरकार हानचेंग बेस सिटी को बचाया जा सका। मेयर को इस बात पर सहसा विश्वास नहीं हुआ। वह भ्रमित था। उसे याद आया कि टावर ने मदद के उसके अनुरोध को अस्वीकार कर दिया था। क्या किसी प्रसिद्ध युद्ध के पालतू योद्धा को वहां जाने और मदद का हाथ बढ़ाने का समय मिला था? आइए चलें और महान युद्ध के पालतू योद्धा का स्वागत करें, मेयर ने तुरंत कहा। किसी भी तरह हानचेंग बेस सिटी एक प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा के समर्थन से सुरक्षित रहेगा। वह दो पशु राजाओं को रोकने में सक्षम होगा, या यदि यह बहुत अधिक हो तो हर कोई सहायता की पेशकश करने के लिए आगे आ सकता है। मेयर ने कुछ को कमान में रहने के लिए कहा और बाकी को अपने साथ ले लिया और महान युद्ध के पसंदीदा योद्धा का स्वागत करने के लिए पूर्व की ओर चले गए। पूर्व दिशा में गोलियों की गड़गड़ाहट हुई। कई पालतू योद्धा शहर के बाहर थे और अपने पालतू जानवरों के साथ मिलकर जंगली जानवरों से लड़ रहे थे। जमीन हिल रही थी। तीन जानवर राजा पास-पास लड़ रहे थे। जंगली जानवरों का पिछला गठन बाधित हो गया था और उनकी गति धीमी हो गई थी। तीन जानवर राजाओं के बीच लड़ाई तीव्र थी। उन्होंने कई प्रसिद्ध रैंक कौशलों का प्रदर्शन किया, जमीन को फाड़ डाला, आग बुझा दी और अपने आसपास के जंगली जानवरों को गलती से मारकर अराजकता पैदा कर दी। गर्जन। युद्ध के मैदान में धौंकनी और चीखें गूंजती रहीं। दूसरे जंगली जानवर राजा के हमलों की परवाह किए बिना मगरमच्छ जंगली जानवर राजाओं में से एक पर बेरहमी से हमला कर रहा था। शहर की दीवार पर पहले से निराश युद्ध के पालतू योद्धा खुशी के आंसू रो रहे थे। कुछ युद्ध पालतू योद्धा जो अन्य बेस शहरों से स्वयंसेवा कर रहे थे, मगरमच्छ को देखकर आश्चर्यचकित हो गए। उन्होंने पहचान लिया कि जानवर राजा परिचित लग रहा था। यह वही जानवर राजा है जिसे हमने लोंगजियांग बेस सिटी में देखा था, है ना? क्या यह फेट चैलेंजर की सवारी नहीं है जिसने सुप्रीमेसी लीग में एक प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा को मार डाला था? ठीक उसी समय तीन पशु राजाओं के बीच का बंधन टूट गया। मगरमच्छ ने दो जंगली जानवर राजाओं में से एक को बुरी तरह से मार डाला था। मगरमच्छ भागने की कोशिश कर रहा था जबकि दूसरा जानवर राजा मगरमच्छ को धीमा करने की कोशिश कर रहा था। मगरमच्छ के दो प्रतिद्वंद्वी थे, लेकिन वह बढ़त हासिल कर रहा था, जो कई लोगों के लिए आशा का स्रोत बन गया था। जल्द ही मेयर और उनके सेनापति आ गए थे। वे शहर की दीवार पर चढ़ गए और निरीक्षण किया। किसी ने तुरंत मेयर से संपर्क किया और वर्तमान स्थिति की सूचना दी। उनकी राहत के लिए मगरमच्छ उनके पक्ष में एक जानवर राजा था। वह इस बात से आश्चर्यचकित था कि महान युद्ध योद्धा का अकेला जानवर राजा दो जंगली जानवर राजाओं की देखभाल कर सकता था। कितना भयानक! वाह!
एक व्यक्ति उड़कर शहर की दीवार पर चढ़ गया। मेयर ने उस व्यक्ति को पहचान लिया, जिससे वह आश्चर्यचकित रह गए। मेयर ने जल्दबाजी की, आदरणीय ब्लेड, क्या सुखद आश्चर्य है। मदद के लिए आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आदरणीय ब्लेड मुस्कुराया। तुम्हारा बहुत स्वागत है। जब जंगली जानवर मेरी ही तरह के लोगों की हत्या कर रहे थे तो मैं चुपचाप बैठा नहीं रह सकता था। मेयर बहुत अच्छे मूड में थे। एक प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा के साथ स्थिति में सुधार होगा। महापौर को अभी तक यह एहसास नहीं हुआ था कि जानवर राजा वेनेरेबल द ब्लेड का था और अभी भी उसे विश्वास था कि एक प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा वहां था। मेयर आभारी थे, भले ही उनका मानना था कि उस समय वेनेरेबल द ब्लेड की उपस्थिति केवल सोने पर सुहागा थी। मुझे विश्वास है कि मेरा साथी दो जंगली जानवर राजाओं की देखभाल कर सकता है। मुझे आश्चर्य है, बाकी जगहें कैसी चल रही हैं, सर? आदरणीय ब्लेड ने पूछा। मेयर अभी भी उस प्रसिद्ध युद्ध योद्धा की खोज कर रहे थे जब उन्होंने आश्चर्यजनक शब्द सुने। आपका साथी? क्या आप एक महान युद्ध के पालतू योद्धा के साथ आए हैं? वेनेरेबल द ब्लेड के लिए एक प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा के साथ आना कोई अजीब बात नहीं थी। वेनेरेबल द ब्लेड ने गलतफहमी पर ध्यान दिया। वह मुस्कराया। मैं यहाँ अकेले हूँ। मैं जिस साथी की बात कर रहा हूँ वह दलदल युद्ध मगरमच्छ है। मेयर हक्का बक्का रह गया। वह दुष्ट पशु राजा वेनेरेबल द ब्लेड का है। मेयर को वेनेरेबल द ब्लेड की प्रसिद्धि और इस तथ्य के बारे में अच्छी तरह से पता था कि वह एक प्रसिद्ध युद्ध योद्धा के लिए काम कर रहे थे। इस बात की बहुत अधिक संभावना थी कि वह किसी समय महान पद पर पहुंच जाएगा। लेकिन मेयर ने उसके बारे में पहले से ही एक जानवर राजा के बारे में नहीं सुना था। सर, क्या आप महान रैंक तक पहुंच गए हैं? मेयर अधिक सम्मान के साथ बोलने से खुद को नहीं रोक सके। वेनेरेबल द ब्लेड को यह मनोरंजक लगा कि मेयर अचानक इतना डरपोक हो गया और अंदर ही अंदर खुश हो रहा था। वरुण से पशु राजा प्राप्त करने के बाद वेनरेबल ब्लेड पहले से ही बहुत अच्छे मूड में था। जानवर राजा के आकर्षण ने उसे और भी अच्छे मूड में डाल दिया था। मेयर भी उपाधि पद के शिखर पर था और एक शहर का गवर्नर था। सैद्धांतिक रूप से मेयर को वेनेरेबल द ब्लेड से उच्च दर्जा प्राप्त था, लेकिन मेयर ने बाद वाले को आश्चर्यचकित कर रखा था। यह महान रैंक के लाभों में से एक होना चाहिए। वेनेरेबल द ब्लेड महान रैंक तक पहुंचने के लिए और भी अधिक उत्सुक थे। सर, आप गलत समझे हैं। मैं महान पद तक नहीं पहुंचा हूं। मेरे एक दोस्त ने मुझे यह युद्ध पालतू जानवर दिया। महापौर, तुम्हें दिया गया? मेयर ने वेनेरेबल द ब्लेड को अचंभे से देखा। मेयर ने देखा कि वेनेरेबल द ब्लेड पहले से बहुत अलग नहीं लग रहे थे। उन्हें अब तक महान रैंक तक नहीं पहुंचने के बारे में सच बताना पड़ा। लेकिन वह एक जानवर राजा था। एक जानवर राजा को कौन छोड़ेगा? ऐसे दुष्ट पशु राजा का तो जिक्र ही नहीं। एक महान युद्ध पालतू योद्धा शायद एक कमजोर जानवर राजा को देना चाहेगा जिसकी उसे अब आवश्यकता नहीं है, लेकिन निश्चित रूप से वह इतना शक्तिशाली नहीं होगा। यदि उक्त प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा को अब उस मगरमच्छ की आवश्यकता नहीं रही तो अन्य युद्ध पालतू जानवर कितने शक्तिशाली होंगे। मेयर को इसके बारे में सोचना भी डरावना लगा। बधाई हो सर। वेनेरेबल द ब्लेड हंसे। उन्होंने विषय को वापस तात्कालिक मुद्दे पर बदल दिया। सर, बाकी जगहों का क्या हाल है?
क्या कोई और जानवर राजा है? मेयर ने सिर हिलाया। ऐसा नहीं है कि हम फ़िलहाल इसके बारे में जानते हैं। सर, आपके महान व्यवहार के लिए धन्यवाद। हानचेंग बेस सिटी के लोग आपकी दयालुता को कभी नहीं भूलेंगे। भले ही वेनेरेबल द ब्लेड महान पद पर नहीं थे, फिर भी मेयर सम्मान के साथ बोल रहे थे। आखिरकार, ऐसे भयानक जानवर राजा के साथ आदरणीय ब्लेड को अब चरम पर एक सामान्य शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा के रूप में नहीं देखा जाएगा। आदरणीय ब्लेड को राहत मिली। अच्छा, मैं समय पर पहुँचने में कामयाब रहा। सर, आपको मुझे धन्यवाद देने की ज़रूरत नहीं है। दरअसल मेरे दोस्त की इच्छा थी कि मैं आकर मदद करूँ। इसके बजाय आप उसे धन्यवाद दे सकते हैं। पशु राजा ने जो मुझे दिया था उसके बिना मैं ज़्यादा उपयोगी नहीं होता, भले ही मैं आ भी जाता। मेयर ने पूछा, और आपका दोस्त है? वह एक दिलचस्प और अजीब लड़का है। वह लोंगजियान बेस सिटी में रहता है और वहाँ पिक्सी पेट स्टोर नामक जगह चलाता है। वह वरुण के नाम से जाना जाता है, एक किंवदंती जो दावा करती है कि वह एक महान युद्ध योद्धा नहीं है। मुझे आश्चर्य है कि क्या आपने उसके बारे में सुना है। वह वही है जिसने सुप्रीमेसी लीग के दौरान एक प्रसिद्ध युद्ध योद्धा को मार डाला था। वेनरेबल द ब्लेड का मानना था कि मेयर ने निश्चित रूप से उस चौंकाने वाली खबर के बारे में सुना था। उसे मेयर स्तब्ध रह गए। बेशक उन्होंने सुप्रीमेसी लीग जैसे भव्य आयोजन पर ध्यान दिया होगा और सनसनीखेज घटनाओं के बारे में सुना होगा। सबसे पहले किंग परिवार के बूढ़े व्यक्ति ने बाहर आकर खुलासा किया कि वह वास्तव में महान पद पर था। फिर एक रहस्यमय व्यक्ति जिसका कोई पृष्ठभूमि नहीं थी बाहर गया और उसे मार डाला। बहुत से लोग यह जानते थे। आदरणीय ब्लेड का दुष्ट जानवर राजा उसे उस व्यक्ति द्वारा दिया गया था। उन्होंने वेनेरेबल द ब्लेड को भी वहाँ जाकर मदद करने को कहा। ऐसा लग रहा था कि वह हिंसक आदमी आखिर इतना क्रूर नहीं था। मेयर ने ईमानदारी से कहा, मैं उनसे मुलाकात करूँगा और व्यक्तिगत रूप से उन्हें धन्यवाद दूँगा। आइए पहले हानचेंग बेस सिटी की देखभाल करें। मेरे दोस्त को औपचारिकताओं की इतनी परवाह नहीं है। मेयर ने सिर हिलाया। उन्होंने अपने सेनापतियों से कहा कि वे दलदली युद्ध मगरमच्छ के साथ मिलकर काम करें और जंगली जानवरों को भगाएँ। दलदल युद्ध मगरमच्छ ने त्वरित परिणाम उत्पन्न किए। आदरणीय ब्लेड ने अंदर कदम भी नहीं रखा। वह अभी तक जानवर राजा से परिचित नहीं था, इसलिए उसे डर था कि अगर वह अनुचित निर्देश देगा तो वह जानवर राजा को बाधा पहुँचा सकता है। इसके तुरंत बाद पूर्व में मंडरा रहा संकट हल हो गया। मारा गया जानवर राजा भाग गया और दलदली युद्ध मगरमच्छ ने दूसरे जानवर को मार डाला। राजा जंगली जानवर तेजी से भाग गए। मेयर ने पीछा करने का आदेश नहीं दिया। उसने ताकत बचाई ताकि दूसरे पक्षों की मदद की जा सके। उस रात खबर में कहा गया कि हानचेंग बेस सिटी सफल हो गई है। लोगों ने खुशी मनाई। बोझ उतर गया था। आदरणीय ब्लेड का चेहरा हानचेंग बेस सिटी के सभी आधिकारिक टीवी चैनलों पर देखा गया था। लोगों ने तालियाँ बजाकर उनका शुक्रिया अदा किया। Pixie pet store, Longjiang base city. Varun अभी भी दिन ब दिन पालतू जानवरों को प्रशिक्षण दे रहे थे। यदि उसे भूख लगती तो वह खेती की जगहों पर खाता, अगर उसे नींद आती तो वह वहीं झपकी भी ले लेता।
हर बार जब वह दुकान पर लौटता था तो खेती स्थलों पर दोबारा जाने से पहले वह पालतू जानवरों का एक और बैच ले जाता था। उन्होंने ड्रैगन को ड्रैगन क्षेत्र में प्रशिक्षित किया और कुछ पालतू भोजन उठाया जो ड्रैगन को पसंद था। उन्होंने खेती स्थलों पर कुछ रहस्यमयी जड़ी बूटियाँ खा लीं। कुछ ने उसे मरवा दिया और कुछ ने उसे मजबूत कर दिया। ड्रैगन उनका एकमात्र फोकस नहीं थे। उन्होंने तत्व परिवारों के पालतू जानवरों को प्रशिक्षित करने के लिए विभिन्न तत्वों के विभिन्न क्षेत्रों का दौरा किया। आग के क्षेत्र में उन्होंने अग्नि परिवार और बर्फ परिवार दोनों के पालतू जानवरों को समान रूप से प्रशिक्षित किया। पहला अग्नि परिवार के नए कौशल सीख सकता है और अधिक अग्नि ऊर्जा एकत्र कर सकता है, जबकि दूसरा आग के प्रति अधिक प्रतिरोधी बन सकता है और यहाँ तक कि उत्परिवर्तन भी कर सकता है। अग्नि परिवार के पालतू जानवरों में से एक ने उत्परिवर्तन कर लिया था। पालतू जानवर आग और बर्फ दोनों परिवारों के कौशल का उपयोग कर सकता था और यहाँ तक कि उसका स्वरूप भी बदल गया था। पालतू जानवर की युद्ध शक्ति काफी बढ़ गई थी। आग के लोगों के अलावा वरुण ने गरज और बर्फ के लोगों का दौरा किया। ये सभी मध्यम दर्जे के खेती स्थल थे। वरुण को वज्रलोक में बहुत लाभ हुआ। वह पालतू जानवरों को प्रशिक्षित करते हुए खोजबीन कर रहा था। उसे गड़गड़ाहट और बिजली के एक रहस्यमय क्षेत्र का सामना करना पड़ा। इससे उसे पशु राजाओं के विरुद्ध युद्ध में गड़गड़ाहट के नियमों की अधिक समझ हासिल करने में मदद मिली। वह महान रैंक के कुछ महान कौशलों का अनुकरण भी कर सकता है। उन्होंने थंडर परिवार के पालतू जानवरों द्वारा पसंद किया जाने वाला बहुत सारा भोजन भी एकत्र कर लिया था। समय उड़ गया। दस दिन बीत गए। जब तक वरुण ने प्रशिक्षण समाप्त किया, तब तक लोंगजियांग बेस सिटी पर हमले के तेरह दिन बीत चुके थे। लगभग दो सप्ताह में लोंगजियांग बेस सिटी धीरे धीरे युद्ध की छाया से बाहर निकल आया था। आधार शहर अपनी जीवंतता वापस पा रहा था और पहले से भी अधिक जीवंत हो रहा था। दुकानें फिर से खुल रही थीं। आखिरकार लोगों को अपनी जरूरतें पूरी करने के लिए पैसा तो कमाना ही पड़ेगा। भूमिगत रेलवे फिर से चालू हो गई ताकि लोंगजियांग बेस सिटी के लोग आपूर्ति के लिए बाहर जा सकें और शक्तिशाली युद्ध योद्धा फिर से लोंगजियांग बेस सिटी जा सकें। लोंगजियांग बेस सिटी की अर्थव्यवस्था ठीक हो रही थी। स्थानीय सेनाएं कई बाहरी गुटों के आने से आश्चर्यचकित थीं। पहले वाले को पता चला कि विदेशी प्रतिनिधि किसी के बारे में पूछने के लिए वहां आए थे। उन्हें तुरंत समझ में आ गया कि वह क्यों आया है। वे वरुण के लिए वहां थे। शहर के बाहर कई लोगों ने सुना था कि जब लोंगजियांग बेस सिटी पर हमला हुआ था और अन्य विश्व स्वर्गीय राजा की उपस्थिति को सार्वजनिक किया गया था, इस तथ्य का जिक्र नहीं किया गया था कि मदद के लिए बेस सिटी के अनुरोध ने जानकारी की तेज यात्रा की सुविधा प्रदान की थी। लोंगजियांग बेस सिटी की सफल रक्षा और भी बड़ा आश्चर्य था। कुछ बाहरी ताकतों ने आसपास पूछताछ की और कुछ जानकारी एकत्र की। सारी खबरों का केंद्र वरुण ही थे। कुछ ताकतें जैसे टैंग फैमिली और स्टार ऑर्गेनाइजेशन को हमले से पहले ही वरुण के बारे में पता था। बाकी लोग उसके बारे में कुछ भी नहीं जानते थे। ऐसा कहा जा रहा है कि यह उनके हितों के विरुद्ध होगा यदि वे उस रहस्यमय फिर भी शक्तिशाली युद्धप्रिय योद्धा से मित्रता करने में जल्दबाजी नहीं करते। पिक्सी पेट स्टोर के बाहर जिन दस दिनों के दौरान वरुण पालतू जानवरों को प्रशिक्षित कर रहा था, उस दौरान कई लोग स्टोर में गए थे, जबकि उसने अपने दरवाजे बंद रखे थे।
बंद दरवाजों को देखकर कई लोग निराश हुए, लेकिन किसी ने भी गड़बड़ी पैदा करने की हिम्मत नहीं की। वे चुपचाप इंतजार करते रहे। वास्तव में उन्होंने सोचा कि एक महान युद्ध योद्धा को यही करना चाहिए। उस दिन और युग में सभी अद्भुत पात्र अपने दरवाजे बंद करना पसंद करेंगे और आगंतुकों को देखने से इनकार कर देंगे। यदि उन्होंने अलग ढंग से अभिनय किया तो उन्हें बड़े शॉट के रूप में नहीं माना जाएगा। वरुण के संबंध में जानकारी की प्रामाणिकता पर किसी को संदेह नहीं था। लोंगजियांग बेस सिटी पर जानवरों के हमले की खबर को छिपाना असंभव था। अन्य बेस शहरों से कई लोग बेस सिटी की मदद के लिए गए थे और उन्हें लोंगजियांग का एक आश्चर्यजनक पक्ष देखने को मिला। वरुण ने स्वर्गीय राजा को पीछे हटने के लिए मजबूर कर दिया था। आधार नगर के प्रमुख परिवारों में पशु राजा थे। वो तथ्य दुनिया को चौंका देने के लिए काफी थे। आखिरकार लोंगजियांग महज एक क्लास बी बेस शहर था। आधार शहर में पाए जाने वाले पशु राजाओं की संख्या आश्चर्यजनक थी। इतने सारे जानवर राजाओं के साथ लोंगजियांग बेस सिटी एक शीर्ष स्तरीय बेस सिटी के रूप में योग्य हो सकता है। लेकिन तथ्य यह है कि यह अभी भी क्लास बी बेस शहर था। कितना मामूली आधार शहर है। यह देखना अपमानजनक था कि लोंगजियांग ने खुद को क्लास बी बेस शहर के रूप में वर्गीकृत किया, जबकि उसके पास क्लास ए के रूप में वर्गीकृत होने की आवश्यकता थी। इतने सारे लोग उनका इंतजार कर रहे हैं। वह दुकान नहीं खोल रहा है और वह घर नहीं लौटा है। वह क्या सोच रहा है? ली किंगरू घर के पास खड़ा था और दुकान को देख रहा था, स्पष्ट रूप से चिंतित था। सड़क के किनारे कम से कम सैकड़ों लोग इंतजार कर रहे होंगे और फिर भी वरुण को या तो घर गए या स्टोर खोले हुए दस दिन हो गए। ली किंगरू चिंतित थे। हमारा बेटा बड़ा हो गया है। वो जनता है कि वो क्या कर रहा है। उसके बारे में चिंता मत करो, सु युआनशान ने अपनी पत्नी को सांत्वना दी। वह भी आश्चर्यचकित था। सु युआनशान ने अपना सिर हिलाया और अपनी पत्नी को घर खींच लिया। हम दोनों बूढ़े विवाहित जोड़े को अपने बेटे के व्यवसाय से दूर रहना चाहिए। तो क्या आपको लगता है कि मैं बूढ़ा हो गया हूं? नहीं। तुम झूठ बोल रही हो, तुमने तो मेरे सामने झूठ बोला। आप बदल गए हैं। दुकान पर वरुण, जिन्होंने खेती स्थलों पर सौ दिन बिताए थे, आखिरकार लौट आए। वह दस दिन पहले की तुलना में थोड़ा बड़ा लग रहा था और उसके कपड़े फटे हुए थे। वह अभी अभी तत्वों के दायरे से लौटा था। हालांकि उसके घाव ठीक हो गए थे, लेकिन भीषण लड़ाई के बाद वह शर्मनाक स्थिति में पहुंच गया। आखिरकार मैंने पालतू जानवरों का प्रशिक्षण पूरा कर लिया है। वरुण ने आह भरी। वह दिन रात पालतू जानवरों को प्रशिक्षित करता रहा और खेती स्थलों पर सौ दिन बिताए। परिवर्तन उसके लिए स्पष्ट थे। प्रशिक्षण से केवल पालतू जानवर ही लाभार्थी नहीं थे, वह भी था। आखिरकार मैं नौवीं रैंक पर पहुंच गया हूं। वरुण ने अपनी मुट्ठी भींच ली और उसकी आंखें चमक उठीं। वह आधिकारिक तौर पर नौवीं रैंक शीर्षक वाली रैंक पर थे।
वह पहले से कहीं अधिक शक्तिशाली हो गया था। यहाँ तक कि पशु राजा भी उससे हीन महसूस करेंगे। वह केवल अपनी शारीरिक शक्ति का उपयोग करके महासागर राज्य में एक सामान्य जानवर राजा को एक मुक्के से मार सकता था। जहाँ तक शीर्ष पद पर विरोधियों की बात है तो उनसे निपटना उनके लिए आसान काम होगा। जब उन्होंने कर्तव्यनिष्ठा से अभ्यास किए गए सिन कटर का उपयोग किया तो वरुण अकेले ही भाग्य राज्य के जानवर राजा से लड़ने में सक्षम हो गए और इस प्रक्रिया में मरे नहीं। मैंने अग्नि के नियम स्वयं सीखे हैं। वरुण ने अपनी हथेली ऊपर की ओर कर ली, उसके हाथ में बैंगनी लपटों का एक गोला नाचने लगा। जब उन्होंने अग्नि के क्षेत्र में प्रशिक्षण लिया तो उन्होंने अग्नि के प्रारंभिक नियम सीख लिए थे। गड़गड़ाहट के क्षेत्र में उनके प्रशिक्षण ने उन्हें गड़गड़ाहट के नियमों की गहरी समझ हासिल करने में सक्षम बनाया था और वह अगले स्तर तक पहुँचने के करीब थे। इसके अलावा, जब वह ड्रैगन के दायरे में था तो उसने एक बार गलती से कुछ अजीब जड़ी बूटियाँ खा ली थीं, जिससे अंततः उसकी शारीरिक शक्ति बढ़ गई थी। सोलर बुलवार को जोड़ने पर वह अपनी शारीरिक शक्ति के अलावा किसी और चीज पर भरोसा करते हुए एक महासागर राज्य के जानवर राजा से भी लड़ सकता था। उसकी कोशिकाओं के कोर में गहन सूक्ष्म शक्तियां संग्रहित थीं। भंवर काफी बड़े और ठोस थे। स्वर्ग के परीक्षणों ने उसकी सूक्ष्म शक्तियों को शुद्ध करने में मदद की थी। जब भी वह नई सूक्ष्म शक्तियों को अवशोषित करता था तो उसके अंदर की शुद्ध सूक्ष्म शक्तियां स्वचालित रूप से गंदगी और अशुद्धियों को फिल्टर कर देती थीं। भले ही वह नौवें स्थान पर था, उसकी सूक्ष्म शक्तियों की ताकत की तुलना लगभग महासागर राज्य से की जा सकती थी। वरुण पिछले सौ दिनों के अपने सफर से बेहद खुश थे। उसने आग के गोले को अपनी हथेली में रखकर बुझा दिया, फिर उसे उस पर एक नजर का एहसास हुआ। जोआना उसे घूर रही थी और ऐसा लग रहा था जैसे वह गुमसुम है। यह क्या है? उसने पूछा। जोआना को होश आ गया। उसने सिर हिलाया, लेकिन उसकी आंखों में आश्चर्य था। उसे अब यकीन नहीं था कि वह वरुण को लड़ाई में हरा पाएगी। पिछले दिनों के दौरान वह यह बताने में सक्षम थी कि हर बार जब वह किसी खेती स्थल से लौटा तो उसने प्रगति की थी। वरुण दस दिन पहले से अलग आदमी था। वह इस बात से आश्चर्यचकित थी कि वह कितनी तेजी से विकास करने में सक्षम था। तुम्हें अंदाजा है कि कितने दिन बीत गए? वरुण ने पूछा। उन्होंने खुद को खेती स्थलों पर प्रशिक्षण के लिए समर्पित कर दिया था और वास्तविकता में समय बीतने के बारे में भूल गए थे। जोआना ने उत्तर दिया, तुम्हें शुरू हुए दस दिन हो गए हैं। दस दिन? वरुण आश्चर्यचकित था। उन्हें एहसास हुआ कि वह सौ दिनों से अधिक समय से खेती स्थलों का दौरा कर रहे थे। यदि उसने पालतू जानवरों को प्रशिक्षित करने में दस दिन बिताए होते तो औसतन वह प्रतिदिन केवल दो दशमलव चार मिलियन ऊर्जा अंक बना रहा था। वह पहले से बहुत बेहतर नहीं था। यह सच है कि आसानी से पैसा नहीं मिलता। मैं प्रतिदिन केवल दो दशमलव चार मिलियन ऊर्जा अंक बना रहा हूं, तब भी जब शीर्षक वाले युद्ध के पसंदीदा योद्धा मेरी सबसे महंगी सेवाओं का उपयोग कर रहे हैं। व्यावसायिक प्रशिक्षण के लिए बहुत अधिक ऊर्जा और समय की आवश्यकता होती है।
वरुण ने सोचा। उन्होंने निर्णय लिया कि उन्हें पेशेवर प्रशिक्षण में अपनी दक्षता में सुधार करना होगा, लेकिन यह कहना जितना आसान था, करना उतना आसान नहीं था। उन्होंने उन्नत खेती स्थलों का दौरा किया या नहीं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। उसे खेती के लिए सबसे उपयुक्त जगहें ढूंढनी थीं। वास्तव में शक्तिशाली जीव हर जगह होंगे और सर्वोत्तम खेती स्थलों पर मौतें निरंतर होंगी। यह समय की बर्बादी भी हो सकती है, क्योंकि जब मौतें बहुत बार होंगी तो पर्याप्त प्रशिक्षण नहीं होगा। वैसे भी मैं अधिकतर अपनी व्यक्तिगत प्रगति से खुश हूँ। मेरा मानना है कि मैं अब स्टोर को अपग्रेड करने के लिए योग्य हूँ, वरुण ने सोचा। अचानक उसे एहसास हुआ कि उसके माता पिता दस दिनों के लिए चले जाने के बाद निश्चित रूप से चिंतित होंगे। वह पालतू जानवर के कमरे से बाहर निकला और तुरंत तांग रुयान और झोंग लिंगटोंग को देखा जो सोफे पर बैठे थे। दोनों लड़कियाँ कुछ उलझन में थीं। उनके बाल चिपचिपे थे और उनका उत्साह कम लग रहा था। पालतू कमरे के खुलने से दोनों लड़कियाँ सतर्क हो गईं। वे तुरंत उठ बैठे और वरुण को पालतू जानवरों के कमरे से बाहर आते देखकर खुश हुए। आखिरकार आप वहाँ से बाहर आ गए, तांग रुयान ने शिकायत की। झोंग लिंगटोंग ने वरुण का स्वागत करने के लिए जल्दबाजी की, लेकिन वह चलने के लिए अजनबी हो गई होगी क्योंकि उसने कुछ ही कदम चलने के बाद अपना टखना लगभग मोड़ लिया था। वह गंध कैसी है? तुम कई दिनों से नहीं नहाए हो, है ना? वरुण ने कहा। तांग रुयान ने अपनी आँखें घुमाई। कितनी घटिया बात कही है। आप कभी भी कोई प्रेमिका न पाने के लिए अभिशप्त हैं। आप ही हैं कहने वाले। तांग रुयान ने क्रोधपूर्वक कहा, आप पालतू जानवरों के कमरे में प्रवेश कर गए, लेकिन आप हमारे बारे में सब भूल गए। हम कितनी भी कोशिश करने के बावजूद दरवाज़ा नहीं खोल सके। यदि आपने दुकान में कुछ स्नैक्स और आइसक्रीम नहीं रखी होती तो हम भूखे मर जाते। वरुण को एहसास हुआ कि उसने बहुत बड़ी गलती कर दी है। तांग रुयान और झोंग लिंगटोंग के पास स्टोर को नियंत्रित करने की अनुमति नहीं थी। व्यवस्था के अनुसार वे बाहर के लोगों से भिन्न नहीं थे। वे न तो दुकान में प्रवेश कर सकते थे और न ही अकेले निकल सकते थे। मुझे खेद है। यह मेरा बुरा है, वरुण ने माफ़ी मांगते हुए कहा, जाओ और स्नान कर लो। मैं इसे पूरा करने के लिए तुम्हारे लिए एक दावत खरीदूँगा। हम तांग रुयान ने कहा। सर, झोंग लिंगटोंग ने कहा। वरुण ने उसका सिर रगड़ा। मुझे खेद है कि आपको कष्ट हुआ। मैं इसे आपके मुताबिक बना दूँगा। झोंग लिंगटोंग की आँखें चमक उठीं। कैसे? आपने जो कूड़ाकचरा जमा किया है, उसे साफ़ करने के बारे में आपका क्या ख्याल है? द्वितीय, ग्यारह। वरुण ने मज़ाक किया, लेकिन उन्हें सचमुच अफसोस हुआ। अब लड़की को कुछ प्रशिक्षण कौशल सिखाने का समय आ गया था। उसने उसे अग्नि के संपूर्ण प्राथमिक नियम सिखाने की योजना बनाई। इस तरह अग्नि परिवार के पालतू जानवरों को प्रशिक्षित करते समय उसकी तुलना नौवीं श्रेणी के प्रशिक्षक से की जा सकती है। वह उसे भविष्य में प्राथमिक चपलता प्रतिभा भी देगा, अभी नहीं। आखिरकार, एक ज्ञानवर्धक मार्गदर्शिका एक पालतू जानवर की बुद्धि विकसित कर सकती है।
कुछ शीर्ष प्रशिक्षकों के पास वह कौशल भी नहीं था। वह उसका एस कार्ड था। वह उसे यह तभी सिखाएगा जब उसे बेहतर लोग मिलेंगे। वरुण के वापस आते ही बाकी सब कुछ सामान्य हो गया। वरुण ने स्टोर का दरवाज़ा खोला और सूरज की रोशनी में धूल का एक बादल नाच रहा था। एक बार जब वह दरवाजे से बाहर निकला तो उसने देखा कि बहुत से लोग सड़क के किनारे बैठे हुए थे और उनमें से कई उन्नत योद्धा थे। वहाँ कई शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा भी थे। वरुण को यह देखकर आश्चर्य हुआ कि वे स्थानीय लोग नहीं लग रहे थे। दरवाज़ा खुलने से भीड़ सतर्क हो गई। लोग तुरंत दुकान की ओर उमड़ पड़े। अरे यार, क्या तुम्हारा बॉस यहाँ है? क्या आप गंभीर हैं? सर, मैं झाओ रेन हूँ। आपसे मिलना मेरे लिए सम्मान की बात है। महाशय, आपसे मिलकर खुशी हुई। कुछ लोग वरुण को पहचानने में असफल रहे, जबकि कुछ को ज़्यादा जानकारी थी। उन्होंने तुरंत पहचान लिया कि वह युवक एक अत्यंत शक्तिशाली युद्ध योद्धा था, जिसने परलोक के स्वर्गीय राजा को हराया था। लोग तेज़ी से आदरपूर्वक झुकने लगे। जो लोग उसे पहचानने में असफल रहे थे, वे डर के मारे कांपने लगे और दूसरों के साथ वरुण को प्रणाम करने के लिए दौड़ पड़े। वरुण चकित था और आप कर रहे हैं? सर, हमने आपके वीरतापूर्ण कार्यों के बारे में सुना है, जब आपने लोंगजियांग के लोगों को गंभीर आपदाओं से बचाया था। हम आपसे मुलाकात करने और आपके प्रति अपना सम्मान व्यक्त करने के लिए यहाँ हैं। झाओ रेन नाम का अधेड़ उम्र का आदमी वरुण के और करीब आ गया। बाकियों ने सहमति में सिर हिलाया। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि वे स्थानीय लोगों की तरह नहीं दिखते थे। वे सभी अन्य बेस शहरों से थे। वरुण को अपनी प्रसिद्धि के लिए परलोक के स्वर्गीय राजा को धन्यवाद देना पड़ा। तुम्हें ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। मैं सिर्फ़ एक स्टोर का मालिक हूँ। मेरे दरवाजे के आसपास इकट्ठा मत होइए, आप मेरे व्यवसाय को प्रभावित करेंगे, वरुण ने कहा। वरुण अपनी यात्रा का उद्देश्य बताने में सक्षम थे, वे या तो उससे मित्रता करने या उसे भर्ती करने की आशा रखते थे। वह निश्चित रूप से किसी भी सेना में शामिल नहीं होंगे क्योंकि वह स्वयं एक ताकत थे। उन्हें दूसरों के साथ शामिल होने की ज़रूरत नहीं थी और उनके नाम के तहत हितों की तलाश करने वाली किसी अन्य ताकत का होना उनकी इच्छाओं के विरुद्ध था। उसके जवाब के बाद वरुण तुरंत अपने स्टोर में वापस चला गया। वह घर जाकर अपने माता पिता को यह बताने की योजना बना रहा था कि वह ठीक है, लेकिन उसने ऐसा न करने का फैसला किया क्योंकि वहाँ बहुत सारे लोग मौजूद थे। वह उन लोगों का ध्यान अपने माता पिता की ओर आकर्षित नहीं करना चाहता था, कहीं ऐसा न हो कि वे लोग पहले उनसे दोस्ती कर लें और अंततः उसके परिवार के लिए परेशानी खड़ी कर दें। बाहर इंतज़ार कर रहे लोगों में से किसी को भी वरुण के जाने से बुरा नहीं लगा। एक प्रसिद्ध युद्ध योद्धा को यही करना चाहिए। वे उन्नत योद्धा और यहाँ तक कि शीर्षक वाले योद्धा भी कई दिनों से वहाँ प्रतीक्षा कर रहे थे और उन्हें लावारिस छोड़ दिया गया था। लेकिन उन्हें अब भी लगा कि यह सामान्य है। आखिरकार वरुण एक प्रसिद्ध युद्ध योद्धा थे। लोगों ने दरवाजे के अंदर झांका लेकिन किसी को अंदर पैर रखने की हिम्मत नहीं हुई। बाहर दो ड्रैगन की मूर्तियाँ बहुत सजीव और काफ़ी शक्तिशाली थीं, मानो वास्तव में दो जानवर राजा हों। एक बिजली का चूहा एक मूर्ति के पास बैठा हुआ था।
जब लोगों ने देखा कि यह निम्न श्रेणी का बिजली का चूहा है तो उनकी दिलचस्पी खत्म हो गई। उन्होंने बस यही सोचा कि चूहे के पास कोई बुद्धि नहीं है, क्योंकि वह ड्रैगन की मूर्ति का दबाव भी महसूस नहीं कर सका। मुझे नहीं पता था कि वह इतना छोटा था। मैंने लगभग गलत शब्द कहे, लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया। मेरे लिए अच्छा, जो लोग यह पहचानने में असफल रहे थे कि वरुण महान युद्ध के पालतू योद्धा थे, वे काफी व्यथित थे। अगर वे घमंड में आकर वरुण से बात करते तो वे सीधे तौर पर उसे नाराज कर देते, वह उन्हें थप्पड़ मार सकता था और कोई कुछ नहीं कहता। दरअसल उनके परिवारों को बाद में वहां जाना होगा और अपनी तरफ से वरुण से माफी मांगनी होगी। सड़क के पार किन डुहुआंग दूसरी मंजिल पर चाय की चुस्की ले रहे थे। जैसे ही वरुण ने दरवाजा खोला, वह खड़ा हो गया और हेलो कहने के लिए नीचे उतरने ही वाला था कि वरुण वापस अंदर चला गया। किन डुहुआंग अपनी सीट पर वापस चला गया। लोंगजियांग बेस सिटी की अर्थव्यवस्था तेजी से बढ़ रही थी और वह महान रैंक तक पहुंच गया था। उनके परिवार में रहते हुए किन परिवार का व्यवसाय और व्यापार सुचारू रूप से चलता था। किन्स अन्य चार प्रमुख परिवारों से मीलों आगे बढ़ गए थे, बाद वाले अब उनका मुकाबला करने में सक्षम नहीं थे। इस प्रकार भले ही वह इतने बड़े परिवार का नेता था, किन डुहुआंग के पास करने के लिए मुश्किल से ही कुछ था। उसे बस कुछ व्यवसायों पर पिछले कुछ विवादों या विवादों को सुलझाने के लिए शब्द कहने की जरूरत थी। आखिरकार यह तथ्य कि किन डुहुआंग महान रैंक तक पहुंच गया था, लोंगजियांग बेस सिटी के उच्च वर्ग में हर कोई अच्छी तरह से जानता था। अब कोई भी किन परिवार के व्यवसाय में बाधा डालने का जोखिम नहीं उठा सकता। अभी केवल दस दिन हुए हैं जब मैंने मिस्टर वरुण को आखिरी बार देखा था और मुझे लगता है कि वह पहले से ही बहुत अधिक विकसित हो चुके हैं, किन दुहुआंग ने विचार करते हुए अपनी आंखें सिकोड़ लीं। एक बूढ़ा व्यक्ति जो किन दुहुआंग के साथ बैठा था, आश्चर्यचकित लग रहा था। आप इसे कैसे समझ सकते हैं? जहां तक मैं बता सकता हूं, उसकी गति पहले से भी कमजोर लगती है। मैं उसे सड़क पर एक आम आदमी समझने की भूल करता। किन डुहुआंग ने अपना सिर हिलाया। यही वह जगह है जहां आप गलत हैं। वह दुनिया के साथ बेहतर तरीके से घुल मिल गया है। मुझे यह कहना होगा कि मैं उसे हरा नहीं सकता, भले ही मैं अपने पालतू जानवर के साथ मिल जाऊं। बूढ़ा और भी चकित हुआ। पालतू जानवर के साथ मिला दिया जाएगा तो उसकी ताकत दोगुनी से भी अधिक हो जाएगी। वह यह कैसे कह सकता है कि वह उस अवस्था में भी वरुण को नहीं हरा पाएगा? युद्ध के पालतू योद्धा आमतौर पर अपने पालतू योद्धाओं की तुलना में कमजोर होते थे और यह एक सामान्य नियम था जो वरुण पर भी लागू होता था। मिस्टर वरुण बिजनेस के लिए स्टोर खोलने जा रहे हैं। जाओ और हमारे लोगों से कहो कि वे जल्दी करें और जगह ले लें। श्री वरुण निश्चित रूप से स्टोर बंद करते समय पालतू जानवरों को प्रशिक्षण दे रहे थे। बहुत से लोग अब श्री वरुण को जानते हैं और अधिक लोग लोंगजियांग बेस सिटी में आ रहे हैं। अगर उन्हें पता चले कि वरुण के स्टोर में कोई शीर्ष प्रशिक्षक है तो वे सभी कोशिश करने के लिए दौड़ पड़ेंगे। अगर एक दिन श्री वरुण ऊब जाएंगे और स्टोर नहीं चलाना चाहेंगे तो हम हमेशा के लिए अपने मौके खो देंगे, किन डुहुआंग ने कहा। बूढ़ा तुरंत समझ गया। यह एक सच्चाई थी। चूंकि वह एक अद्भुत युद्ध योद्धा था, वरुण निश्चित रूप से केवल रुचि के कारण स्टोर खोल रहा था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वरुण ने कितनी बार दावा किया था कि वह गंभीर हैं।
किसी ने भी उस पर विश्वास नहीं किया। उन्हें इसका सर्वोत्तम लाभ उठाना था, जबकि वरुण अभी भी स्टोर चलाने में रुचि रखते थे। आखिरकार वरुण के स्टोर में पालतू जानवरों के प्रशिक्षण के प्रभाव अद्भुत थे। जब युद्ध शीर्षक वाले पालतू योद्धा अपने युद्ध पालतू जानवरों को प्रशिक्षित करने के लिए होली लाइट बेस सिटी में एक शीर्ष प्रशिक्षक से पूछना चाहते थे तो उन्हें आमतौर पर कुछ कनेक्शनों पर निर्भर रहना पड़ता था और बड़ी मात्रा में पैसा खर्च करना पड़ता था। दूसरी ओर वरुण के स्टोर में प्रशिक्षण तेज, सस्ता और अद्भुत था। बूढ़े व्यक्ति ने उत्तर दिया, मैं इसे ठीक से समझूंगा। वरुण वापस अंदर गया और 24 पालतू जानवरों के मालिकों को बुलाया और अपने लड़ाकू पालतू जानवरों को लेने के लिए कहा। जब वह उनके आने का इंतजार कर रहा था, तभी कोई चुपचाप सीढ़ियों से ऊपर चला गया। जो सबसे आगे चल रहा था वह एक अधेड़ उम्र का आदमी था और उसके पीछे उसके साथी के रूप में काम करने वाले दो उपयुक्त साथी चल रहे थे। फिर भी वे दोनों भी शीर्षक रैंक पर थे। वरुण को थोड़ा आश्चर्य हुआ, लेकिन उन्होंने इस बारे में ज्यादा नहीं सोचा। तीनों के स्टोर के अंदर जाने के बाद उसने पूछा, मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूँ? हम पालतू जानवरों को प्रशिक्षण और विभिन्न प्रकार के पालतू भोजन प्रदान करते हैं। अधेड़ उम्र के आदमी ने खुद को समझाया, सर, मैं यहाँ कुछ भी खरीदने नहीं आया हूँ। मैं हानचेंग बेस सिटी का मेयर हूँ और मैं सिर्फ अपनी प्रशंसा व्यक्त करने के लिए यहाँ आया हूँ। वेनेरेबल द ब्लेड को हमारी मदद करने के लिए कहने के लिए धन्यवाद। ई ए। वरुण को वह समाचार याद आया जो उसने देखा था। तुम्हारा शहर कैसा चल रहा है? क्या अब आप सुरक्षित हैं? हाँ सर, हम बिल्कुल सुरक्षित हैं। मेयर ने अपना हाथ घुमाया और दो बक्से कहीं से भी प्रकट हो गए। सर, मैं इधर उधर पूछ रहा था और पता चला कि आप कुछ सामग्री खोज रहे हैं। मैंने वह सूची प्राप्त करने की स्वतंत्रता ली। ऐसा ही होता है कि हमारे आधार शहर में उनमें से दो सामग्रियां थीं, एक हमारी सूची में था और दूसरा शेन परिवार का था। उनके परिवार के मुखिया ने मुझसे प्रशंसा के भाव के रूप में इसे आपके पास लाने के लिए कहा। वरुण की आंखें चमक उठीं। वह सोलर बुलवार्क के लिए आवश्यक सामग्रियों की खोज कर रहा था, लेकिन उसे कोई अपडेट नहीं मिला था। तब हानचेंग बेस सिटी के मेयर ने अचानक उन्हें उनमें से दो दे दिए थे। कितना सुखद आश्चर्य है। धन्यवाद, वरुण ने तुरंत कहा। उसे दो बक्से मिले। वास्तव में वे दो सामग्रियां थीं जिनकी उसे आवश्यकता थी और दोनों को पूरी तरह से संरक्षित किया गया था। बहुत बहुत धन्यवाद, वरुण ने फिर से अपनी प्रशंसा व्यक्त की। मेयर को खुशी हुई कि वरुण को उपहार पसंद आया। यह महज एक छोटा सा इशारा है। सर, मुझे खुशी है कि आपको यह पसंद आया। यदि हमें अन्य सामग्रियां मिलें तो हम उन्हें आप तक पहुंचा देंगे। वरुण ने सिर हिलाया। वह आभारी था। वेनरेबल द ब्लेड ने अपने दम पर हैंचेंग बेस सिटी की मदद करने का फैसला किया और वरुण वैसे भी वेनरेबल द ब्लेड को स्वैम्प वॉर क्रोकोडाइल बेचने जा रहे थे, लेकिन हैंचेंग बेस सिटी के मेयर ने उन्हें धन्यवाद देने के लिए उनसे मुलाकात की थी। वरुण को नम्रता महसूस हुई। सर, हम आपका अधिक समय बर्बाद नहीं करेंगे, मेयर जाने को तैयार थे। वरुण ने पूछा, मेरे पास बिक्री पर एक औसत जानवर राजा है, क्या आप यह चाहते हैं?
जिस जानवर राजा के बारे में उसने बात की थी, वह एक अजगर था जिसे उसने जानवरों को पकड़ने वाली अंगूठी से पकड़ लिया था जब वह ड्रैगन को प्रशिक्षित कर रहा था। एक उन्नत जानवर पकड़ने वाली अंगूठी के साथ एक जानवर राजा को पकड़ने की संभावना अधिक नहीं थी, लेकिन वरुण ने देखा था कि अगर जानवर राजा मुश्किल से सांस ले रहा हो तो संभावना काफी बढ़ जाएगी। फेट स्टेट में ड्रैगन को पकड़ने की कोशिश करने के बाद भी कुछ जानवरों को पकड़ने वाली रिंगों को बर्बाद करने के बाद वरुण ने आखिरी रिंग का इस्तेमाल एक ओशन स्टेट ड्रैगन को पकड़ने के लिए किया, जिसकी लड़ाकू ताकत लगभग पूरी थी। सोलह। मेयर चकित थे। वह मुझे एक जानवर राजा ड्रैगन बेच रहा है। उसे आश्चर्य हुआ कि क्या वह मतिभ्रम कर रहा था। उसे अचानक याद आया कि वेनेरेबल द ब्लेड ने उससे क्या कहा था। यह पता चला कि पशु राजाओं की बिक्री कोई मजाक नहीं थी। यह प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा वास्तव में पशु राजाओं को बेच रहा था। मेयर ने गटक लिया। सर सर, क्या आप निश्चित हैं कि आपके पास बिक्री पर एक जानवर राजा है? मुझे आश्चर्य है, कीमत क्या है? वरुण ने कहा, कीमत 180 मिलियन होगी। मेयर को चक्कर आ गया। उसके पीछे खड़े दोनों ने भी ऐसा ही किया। तीनों अविश्वास से अभिभूत थे। एक जानवर राजा के लिए यह कितनी सस्ती कीमत है। दूसरी ओर तांग रुयान और झोंग लिंगटोंग जानवर राजाओं को बिक्री पर देखने के काफी आदी हो गए थे। जब वरुण फिर से बिना किसी स्पष्ट कारण के एक जानवर राजा को बेच रहा था तो वे कोई टिप्पणी नहीं दे सके। उसे इतने सारे पशु राजा कहाँ से मिले? उसे उनकी जरूरत नहीं थी। उन्होंने कभी नहीं देखा था कि वरुण के साथ कई जानवर राजा हैं। यदि उसके पास स्वयं के पशु राजा होते तो वह इन्फर्नो ड्रैगन और उस अजीब कुत्ते को अपने साथ क्यों रखता? वे इसे समझ नहीं पाए और जब बात वरुण की आती थी तो हमेशा ऐसा ही होता था। इसलिए दोनों लड़कियों ने उत्तर खोजने का प्रयास बहुत पहले ही छोड़ दिया था। वे उस स्थान पर बस कुछ मासूम दर्शक थे। अविश्वास भरी निगाहों के बीच वरुण ने दरवाजे पर कदम रखा और उस ड्रैगन को बुलाया जिसे उसने पकड़ लिया था और उसे बिक्री के लिए उपलब्ध युद्ध पालतू जानवरों की सूची में शामिल कर लिया। कीमत थी 180 मिलियन। बूम! दर्जनों मीटर लंबा अजगर सड़क पर उतरा और उसके पंख सड़क के दोनों ओर छतों पर फैले हुए थे, जिससे सूरज की रोशनी कम हो रही थी। एक जानवर राजा ड्रैगन की शातिर ऊर्जा ने उपस्थित सभी लोगों को स्तब्ध कर दिया। कई लोगों ने आश्चर्य से अपनी आंखें सिकोड़ लीं। जानवर राजा। उन्नत युद्ध के पालतू योद्धा अपनी बुद्धि से डर गए थे। एक पशु राजा उनके ठीक सामने था। कितना चौंकाने वाला। यहां तक कि शीर्षक वाले युद्ध के पालतू योद्धा भी डर के मारे चीखने की इच्छा को मुश्किल से रोक पा रहे थे। उनका खून जम रहा था। उन्हें डर था कि अगर उन्होंने थोड़ी सी भी हरकत की तो अजगर उन्हें मार डालेगा। क्या? सड़क के उस पार दूसरी मंजिल पर किन दुहुआंग एक अजगर की अचानक उपस्थिति से आश्चर्यचकित था। अगले ही पल उसे कुछ महसूस हुआ। यह है कि वाह!
वह दौड़कर वरुण के स्टोर पर गया। उससे मिलने वाली प्रबल ऊर्जा ने उसे भीड़ को चीरने और वरुण के दरवाजे तक आसानी से पहुँचने की अनुमति दी। किन दुहुआंग ने खुद को जानवर राजा के पैर के पास पाया। भले ही वह एक प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा था, फिर भी किन दुहुआंग को इस जानवर राजा से कुछ दबाव महसूस हुआ, जो स्टॉर्म स्कॉर्पियन के समान था या उससे भी अधिक मज़बूत था। आखिरकार ड्रैगन सबसे शक्तिशाली जानवर थे। क्या आप यह चाहते हैं? वरुण ने मेयर से पूछा। मेयर अभी भी अजगर के पैरों को घूरे जा रहे थे। स्टोर के अंदर खड़े होने के कारण वह अजगर को पूरा नहीं देख सका। फिर भी उसे यकीन था कि जानवर राजा की ऊर्जा उसके खून को जमा रही थी। इसे खरीदे? मेयर अवाक रह गए। मैं 180 मिलियन एस्ट्रल सिक्कों के लिए जानवर राजा को प्राप्त कर सकता हूँ। वास्तव में यह एक मज़ाक नहीं है। क्या आप आश्वस्त हैं कि मैं इसे खरीद सकता हूँ? मेयर को फिर से पूछने के लिए मजबूर होना पड़ा। वह चिंतित था कि यह वरुण द्वारा तैयार किया गया किसी प्रकार का परीक्षण होगा और इसे खरीदने के लिए सहमत होने से वह बहुत अहंकारी लगेगा और वरुण इसके लिए उसे अपमानित करेगा। 180 मिलियन में एक जानवर राजा को खरीदना चाँद से मांगने जैसा था। बेशक मुझे यकीन है, वरुण ने मेयर को आश्वस्त किया, अब जब आप मेरे स्टोर पर हैं तो आप मेरे ग्राहक हैं। बिल का भुगतान करें। मैं उधार पर लेन देन नहीं करता। वरुण इतने शांत लग रहे थे कि ऐसा लग रहा था कि वह किसी जानवर राजा के बारे में बात नहीं कर रहे थे। मेयर ने मन बना लिया। हाँ, मैं ले लूँगा। भले ही कीमत दस गुना अधिक हो, मैं इसे लूँगा। सर, धन्यवाद। सिर्फ़ 180 मिलियन। मैं अतिरिक्त पैसे स्वीकार नहीं करता, बिल का भुगतान करें। क्यूआर कोड काउंटर पर मुद्रित होता है, वरुण ने कहा। मेयर ने क्यूआर कोड देखा। उसने कोड स्कैन किया और 180 मिलियन वरुण को ट्रांसफ़र कर दिए। वह 200 मिलियन सीधे वरुण को ट्रांसफ़र करना चाहता था। लेकिन दोबारा सोचने पर उन्हें आश्चर्य हुआ कि क्या इससे वरुण बिल्कुल खुश होंगे। ऐसा व्यक्ति इतनी छोटी रकम का मूल्य नहीं समझेगा। वह युवक मूलतः जानवर राजा को मुफ़्त में दे रहा था। चूँकि वरुण ने साफ़ कर दिया था कि कीमत 180 मिलियन है, इसलिए 200 मिलियन देना कोई समझदारी वाली बात नहीं होगी। जल्द ही मेयर ने पैसा ट्रांसफ़र कर दिया। वरुण ने अपने फ़ोन पर एक घंटी सुनी। ठीक है, आगे बढ़ो और अनुबंध स्थापित करो। वैसे एक बार जब आप मेरे स्टोर से कोई पालतू जानवर खरीद लेते हैं तो आप जानबूझकर 10 साल की अवधि के भीतर अनुबंध रद्द नहीं कर सकते। तुम्हें मेरे पास आना होगा और कारण बताना होगा, फिर मेरी अनुमति के बाद अनुबंध रद्द करना होगा। क्या आप इन शर्तों से सहमत हैं? मेयर ने बिना किसी हिचकिचाहट के सिर हिलाया। हाँ करता हूँ। ईमानदारी से। यह एक जानवर राजा था। वह अपने स्वस्थ दिमाग में अनुबंध क्यों रद्द करेगा? मेयर को यह नियम अनावश्यक लगा, लेकिन उन्होंने इसके बारे में ज़्यादा नहीं सोचा। आखिरकार बड़े शॉट्स में कुछ खासियतें विकसित होने की संभावना होती है।
सच तो यह है कि सभी लोग अनोखे थे। बात बस इतनी थी कि जो लोग बड़े शॉट्स नहीं लगा पाते थे, वे उन्हें दिखाने से डरते थे। आगे बढ़ो, वरुण ने कहा। ठीक तभी किन दुहुआंग ने स्टोर में प्रवेश किया। मिस्टर वरुण बहुत दिनों से नहीं मिले। आपने मेरे लोगों के लिए बहुत परेशानी उठाई होगी, किन दुहुआंग ने मुस्कुराते हुए कहा। वह किन परिवार के उस बुजुर्ग का जिक्र कर रहा था जो पालतू जानवरों को प्रशिक्षण देने के लिए वहां आया था। यह मेरा काम है, वरुण ने उत्तर दिया। किन दुहुआंग ने मेयर को देखा था, लेकिन उस व्यक्ति को नहीं पहचाना। उन्होंने बस इतना नोट किया कि वह शीर्षक पद पर थे और एक प्रभावशाली व्यक्ति प्रतीत होते थे। किन दुहुआंग ने तुरंत पीछा करना बंद कर दिया। मिस्टर वरुण, यह ड्रैगन है। बिक्री पर, वरुण ने कहा, अभी अभी बिका। पहले दो शब्द सुनने के बाद किन दुहुआंग खुशी से झूम उठा और आखिरी दो शब्द सुनकर निराश हो गया। वह वरुण के पास खड़े आदमी की ओर मुड़ा। वह आदमी निश्चित रूप से खरीदार था। मैं एक कदम बहुत देर कर चुका था। किन दुहुआंग ने एक मजबूर मुस्कान पैदा की। निराश होने के बावजूद वह इसे छिपाने में कामयाब रहे। युद्ध के पालतू जानवरों को अपनी पसंद के किसी भी व्यक्ति को बेचना वरुण का अधिकार था और किन दुहुआंग को पता था कि वह वरुण से विशेषाधिकार नहीं मांग सकता था। मेयर को आश्चर्य हुआ। बहुत देर हो गई। तो यह आदमी भी लड़ाई का पालतू जानवर खरीदने की कोशिश कर रहा था। तब मेयर ने पहचान लिया कि वह बूढ़ा व्यक्ति किन दुहुआंग था। किन परिवार के नेता। दर्जनों साल पहले किन दुहुआंग वेनेरेबल the blade की तरह ही एक प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा थे। बाद में वह अपने परिवार की देखभाल करने के लिए सेवानिवृत्त हो गए और धीरे धीरे उनकी प्रसिद्धि खो गई। फिर भी बहुत पहले नहीं, वह महान पद पर पहुंच गया था। सफलता हासिल करने के बाद उन्होंने काफी ध्यान आकर्षित किया था। श्री किन, आपसे मिलना मेरे लिए सम्मान की बात है, मेयर ने तुरंत कहा। वह उत्सुक था। ऐसा प्रतीत हुआ कि यह किन दुहुआंग के लिए स्टोर में पहली बार किसी जानवर राजा को खरीदने का मौका नहीं था। वेनेरेबल the blade के साथ भी ऐसा ही होना था। मेयर अवाक रह गए। उसने एक नजर वरुण पर डाली। इस आदमी ने कितने जानवरों को राजाओं को बेचा है? क्या आप हानचेंग बेस सिटी के मेयर हैं, मिस्टर जियांग? आखिरकार किन दुहुआंग ने उस आदमी को पहचान लिया। आखिरकार किन परिवार बेस सिटी मेयरों और शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धाओं के बारे में जानकारी रखेगा। मेयर मुस्कुराए। श्री जियांग, आप एक भाग्यशाली व्यक्ति हैं, किन दुहुआंग ने कहा। वह थोड़ा ईर्ष्यालु था। वह सड़क के उस पार रह रहा था और फिर भी मेयर ने उसे पीटा था, जबकि वह उस बेस शहर से भी नहीं था। लेकिन किन दुहुआंग ने इस तथ्य की परवाह नहीं की क्योंकि वह बता सकता था कि वरुण का इरादा जानवर राजा को किसी और को बेचने का था। किन दुहुआंग को डर था कि शिकायत करने से वरुण परेशान हो जाएगा। मेयर को यह भी एहसास हुआ कि जानवर राजा को खरीदने से दूसरों को ईर्ष्या हो सकती है। उन्होंने फिर से धन्यवाद व्यक्त किया और वरुण के निर्देशानुसार वह ड्रैगन के साथ एक अनुबंध पर हस्ताक्षर करने के लिए बाहर गए। जब मेयर ने अजगर को पूरा देखा तो उसके विशाल आकार से डर गए। उसने यह भी सोचा कि क्या वह अनुबंध पर हस्ताक्षर करने में सक्षम होगा और क्या ड्रैगन वापस लड़ेगा। आखिरकार वह एक पशु राजा था और साथ ही एक स्वस्थ राजा भी था।
सामान्यतया एक नामित युद्ध पालतू योद्धा तकनीकी रूप से ऐसे जानवर राजा के साथ अनुबंध स्थापित करने में असमर्थ होगा। मेयर ने सावधानी से प्रयास किया और जल्द ही ठेका सुचारू रूप से बन गया। जब तक सिस्टम का दबाव प्रभावी था, ड्रैगन जवाबी कार्रवाई नहीं करेगा। शुरुआत से ही यह अपने मालिक के प्रति वफादार रहेगा। ड्रैगन केवल तभी जवाबी कार्रवाई करेगा जब मेयर अभद्र व्यवहार करेगा या जानबूझकर उसे क्रोधित करेगा। सड़क पर खड़े लोग यह देखकर अवाक रह गए कि मेयर ने बिना किसी परेशानी के अनुबंध पर हस्ताक्षर कैसे कर दिए। जब अजगर बाहर निकला तो लोगों ने मान लिया था कि यह वरुण का पालतू जानवर है। हालाँकि उनके सामने ही एक शीर्षक वाला पालतू योद्धा उस अजगर का स्वामी बन गया था। क्या हुआ? वाह! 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 कई लोग पहुँचे, वे म्यू परिवार और अन्य प्रमुख परिवारों के बुज़ुर्ग थे। बुज़ुर्गों ने देखा कि उन्हें बहुत देर हो चुकी है। एक बार उन्होंने देखा कि अजगर ने पहले ही एक मालिक को अपने कब्जे में ले लिया था। उन्हें डर था कि उनके परिवार के मुखिया तेज़ी से कार्य न करने के लिए उन्हें दोषी ठहराएँगे। मिस्टर वरुण, आपने एक और जानवर राजा को बेच दिया है। ये परिवार के बुज़ुर्ग प्रसन्नतापूर्वक मुस्कुराए। लियो परिवार के बुज़ुर्ग ने उस अपरिचित आदमी के बारे में पूछा, और आप हैं? अनुबंध फाइनल होने के बाद भी मेयर असमंजस में थे और उनमें नई चेतना प्रकट हुई। एक सपना सच हो गया था। प्रश्न ने उसे वास्तविकता में वापस खींच लिया। उस व्यक्ति ने जानकारी के लिए जाँच करने को कहा। ऐसे में मेयर ने जवाब न देने का फैसला किया। वह नहीं चाहता था कि अधिक लोगों को पता चले कि वह लोंगजियांग बेस सिटी से नहीं है। मिस्टर वरुण, धन्यवाद। मेयर ने पलटकर वरुण को प्रणाम किया। इस तरह उन्होंने अपनी कृतज्ञता का परिमाण व्यक्त किया। मैं केवल व्यवसाय कर रहा हूँ। आपको मुझे धन्यवाद देने की ज़रूरत नहीं है, वरुण ने कहा। सामग्रियों के लिए मैं ही वह व्यक्ति हूँ जिसे आपको धन्यवाद देना चाहिए। सर, आपका बहुत स्वागत है। वरुण छोटी मोटी बातों में नहीं पड़ते थे। वह वापस अंदर चला गया। किन दुहुआंग और परिवार के अन्य बुज़ुर्गों को एहसास हुआ कि वरुण ने जानबूझकर जानवर राजा को उस आदमी को बेच दिया था क्योंकि उसने वरुण को कुछ आवश्यक सामग्री उपलब्ध कराई थी। उन्हें वे सामग्रियाँ याद आईं जो वरुण ने उनसे अपने लिए ढूँढने को कही थीं। तब उन्हें एहसास हुआ कि उन्हें पशु राजाओं को पाने का एक शानदार तरीका मिल गया है। बाहर सड़क पर खड़े लोग इतने स्तब्ध थे कि अपना मुँह बंद नहीं कर पा रहे थे। वरुण ने उस जानवर राजा को बेच दिया। एक जानवर राजा? देखने वाले लोटपोट हो गए। दरवाजे के ऊपर पालतू जानवरों की दुकान शब्द आँखों को अपमानजनक लगे। यह एक पालतू जानवर की दुकान थी जिसे एक महान युद्ध पालतू योद्धा द्वारा चलाया जाता था। धन्यवाद कहने के ठीक बाद मेयर अपने दो लोगों के साथ ड्रैगन पर सवार हुए। भले ही वह ईर्ष्या का वर्तमान स्रोत था क्योंकि उसने जानवर राजा को पकड़ लिया था, कोई भी उससे अजगर को छीनने के लिए उत्सुकता से उसका पीछा नहीं करेगा। एक जानवर राजा के साथ एक शीर्षक वाले युद्ध पालतू योद्धा को भाग्य चुनौती देने वाला माना जा सकता है।
भाग्य को चुनौती देने वाले आमतौर पर कुछ सौ वर्षों में एक बार आते हैं और फिर भी तभी एक आदमी एक बन गया था। उसके पास एक प्रसिद्ध युद्ध योद्धा की शक्ति थी। चूँकि युद्ध का पालतू जानवर चला गया था, किन डुहुआंग ने उदास और निराश होकर अलविदा कहा। परिवार के अन्य बुज़ुर्ग भी चले गए, उन्हें एक और मौके का इंतज़ार करना पड़ा। वरुण ने कुछ देर तक इंतज़ार किया, लेकिन कोई भी अपने पालतू जानवर को लेने नहीं गया। हालाँकि लगभग तीस मिनट बाद जो लोग दुकान के बाहर इंतज़ार कर रहे थे, वे अचानक अंदर आ गए। उन्होंने सबसे पहले वरुण का अभिवादन किया। सर, मैंने सुना है कि आप पालतू पशु प्रशिक्षण सेवाएँ प्रदान करते हैं। हम यहाँ अपने पालतू जानवरों को प्रशिक्षित करने के लिए आए हैं, एक अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने प्यार से मुस्कुराते हुए पूछा। वे पहले तो अंदर जाने से डरते थे। बाद में उन्होंने स्थानीय लोगों से कुछ जानकारी प्राप्त की और समझ गए कि वरुण का स्टोर पालतू पशु प्रशिक्षण सेवाएँ प्रदान करता है। बेशक उनका प्राथमिक लक्ष्य अपने पालतू जानवरों को प्रशिक्षित करना नहीं था, वे मुख्य रूप से वरुण के करीब जाना चाहते थे। यदि उन्हें वैसा जानवर राजा मिल जाता जैसा कि उन्होंने अभी देखा था तो उनकी यात्रा सार्थक से अधिक होती। जरूर, वरुण ने शांति से कहा, यदि आप मेरी सेवाओं के लिए यहाँ आते हैं तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है। मैं न केवल पालतू जानवरों को प्रशिक्षण देता हूँ, बल्कि पालतू भोजन भी प्रदान करता हूँ। मेरे मेहमान बनो और देख लो मेरे उत्पाद उच्चतम गुणवत्ता वाले हैं। बिल्कुल सर, आपकी पालतू जानवर की दुकान सबसे अच्छी होनी चाहिए। इन सभी ने वरुण को मक्खन लगाने की कोशिश की। वह अब उन्हें सुधारने के मूड में नहीं था। उन लोगों ने चारों ओर देखा और कई लोग कीमतें जानने के बाद वहाँ से चले जाना चाहते थे। उन्होंने अनुमान लगाया था कि एक प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा द्वारा संचालित स्टोर में कीमतें बहुत अधिक होंगी, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि कीमतें इतनी अधिक हो सकती हैं। एक उन्नत पालतू जानवर को प्रशिक्षण देने में सौ मिलियन का खर्च आएगा। सिर्फ प्रशिक्षण, कोई खरीद नहीं। नौवीं रैंक के वयस्क ड्रैगन के लिए उच्चतम बाजार मूल्य 100 मिलियन होगा, जब तक कि ड्रैगन नौवीं रैंक के शिखर पर न हो और उसकी रक्तरेखा दुर्लभ न हो। प्रशिक्षण पालतू जानवर को थोड़ा बेहतर बनाने के अलावा और कुछ नहीं करेगा। जबकि वरुण एक प्रसिद्ध युद्ध योद्धा थे, उन्हें प्रशिक्षक के रूप में मान्यता नहीं मिली थी। इतनी भारी कीमत मांगना कई लोगों को अस्वीकार्य था। जबकि कुछ ने छोड़ने का फैसला किया, कुछ ने दोस्ती बनाने के लिए पैसे खर्च करने का फैसला किया। कुछ लोगों ने 100 मिलियन का भुगतान किया, हालाँकि ऐसा करने से उनके दिलों को दुख हुआ। वरुण समझ गए कि लोग क्या सोच रहे हैं, लेकिन उन्हें इसकी परवाह नहीं थी। वह अपने ग्राहकों को अपने मुँह से नहीं, बल्कि अपने काम से यकीन दिलाते थे। जब वह अपने ग्राहकों की देखभाल में व्यस्त था, तभी 20 साल की एक लड़की की नजर तांग रुयान पर पड़ी, जो ग्राहकों को प्राप्त करने में मदद कर रही थी। उसे यह सुनिश्चित करने के लिए करीब से देखना पड़ा कि यह वास्तव में तांग रुयान ही था। लड़की लाइन से बाहर निकल गई और एक नामित युद्ध पालतू योद्धा उसे लाने के लिए दौड़ा। मिस, आप क्या कर रही हैं? बूढ़ा घबराया हुआ लग रहा था। वरुण काउंटर के पीछे था। बूढ़े व्यक्ति को चिंता थी कि उसकी युवा महिला का उतावला व्यवहार उस महान योद्धा को परेशान कर देगा। लड़की तांग रुयान के पास भागी और पूछा, रुयान, क्या यह वास्तव में तुम हो? तांग रुयान ऊब गई थी क्योंकि हर कोई अच्छा व्यवहार कर रहा था और उसके पास पालन करने के लिए कोई आदेश नहीं था। वह उस लड़की से आश्चर्यचकित।
थी जो उसकी ओर दौड़ी थी। जियोमिंग, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? एक जियोमिंग नाम की लड़की उत्साहित थी। आप ही हैं। मुझे पता था कि मैं सही था। आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? मैंने टैंग परिवार से सुना कि आप मर चुके हैं। मैं आपके स्मारक पर जाना चाहता था, लेकिन उन्होंने कहा कि किसी बाहरी व्यक्ति को अनुमति नहीं है। तांग रुयान ने एक ज़बरदस्ती मुस्कुराहट पैदा की। जहाँ तक तांग परिवार का सवाल है, मैं उनके लिए मर चुका हूँ। क्यों? क्या हुआ? जियो ने पूछा। तांग रुयान ने अपना सिर हिलाया। कुछ नहीं। आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? आप अपने परिवार के लिए सबसे कीमती हैं। मैं विश्वास नहीं कर सकता कि आपको अपने पारिवारिक क्षेत्र से बाहर जाने की अनुमति दी गई थी। जियोमिंग लड़की जिया परिवार की एक युवा महिला और तांग रुयान की दोस्त थी। आपसे मिलकर अच्छा लगा, लेडी टैंग, जिया युमेंग के पीछे वाले बूढ़े व्यक्ति ने धीमी आवाज़ में कहा। उसने भी वरुण पर नज़र डाली और राहत महसूस की कि उसे उनकी छोटी मोटी बातचीत से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तांग रुयान को बूढ़े व्यक्ति का वरुण के प्रति डर मनोरंजक लगा। उसके साथ इतना समय बिताने के बाद तांग रुयान को अब वरुण डराने वाला नहीं लगता था। मैं अब टैंग परिवार की युवा महिला नहीं हूँ। आपको ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। आप नहीं हैं, जिया युमेंग ने हतप्रभ होकर तांग रुयान को देखा। तांग रुयान पिछली नाखुशी के बारे में बात करने के मूड में नहीं थी। आइए इस बारे में बात न करें। जब तुम यहाँ हो तो कुछ दिन रुक क्यों नहीं जाते? अपनी शिफ्ट खत्म करने के बाद मैं तुम्हें चारों ओर दिखाऊँगा, मैं अपने बॉस से छुट्टी मांग सकता हूँ। एह, जिया युमेंग कोई प्रतिक्रिया ढूँढने में विफल रही। बूढ़ा वैसे ही चकित था। बॉस से छुट्टी मांग रहे हैं? क्या उसका मतलब पौराणिक युद्ध के पालतू योद्धा से है? तो तांग रुयान एक प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा के लिए काम कर रहा था। लड़की और बूढ़े आदमी ने आश्चर्य से एक दूसरे की ओर देखा। उन्हें याद आया कि कैसे उन्होंने तांग रुयान को स्टोर में व्यवस्था बनाए रखने की कोशिश करते देखा था। तांग परिवार की जिस युवा महिला के मरने की अफवाह थी, वह एक प्रसिद्ध युद्ध योद्धा के लिए काम कर रही थी और उसने दावा किया कि वह अब तांग परिवार का हिस्सा नहीं थी। तो क्या टैंग परिवार ने उसके लिए कोई अलग योजना बनाई थी? यदि हाँ तो क्या उन्हें टैंग परिवार का कोई बड़ा रहस्य पता चला था? जिया युमेंग चिंतित थी। वह तांग रुयान के साथ अपने रिश्ते में बहुत अधिक जटिलताएँ नहीं चाहती थी। वह तांग रुयान के प्रस्ताव को ठुकराने ही वाली थी कि तभी उसे कुछ सूझा। रुयान टैंग परिवार संकट में है। क्या आप जानते हैं? क्या? तांग रुयान पीला पड़ गया। जिया युमेंग आश्चर्यचकित थी क्योंकि तांग रुयान को अंधेरे में रखा गया था। उसने व्याख्या की। मैंने सुना है कि टैंग परिवार ने किसी को बहुत बुरा ठेस पहुंचाई है। हाल ही में ऐसा हुआ, जब आपके परिवार का मुखिया खेती कर रहा था तो कुछ गलत हो गया और वह बुरी तरह घायल हो गया। वह जानकारी किसी तरह लीक हो गई। अभी सीटू परिवार, वांग परिवार और अन्य परिवार तांग परिवार को कठिन समय दे रहे थे। मेरा मानना है कि वे हाथ मिलाने जा रहे हैं।
तांग रुयान को उस पर विश्वास नहीं हो रहा था। सीटू परिवार और वांग परिवार चार प्राचीन परिवारों में से दो थे। उनमें से कोई भी तांग परिवार के साथ प्रतिस्पर्धा करने में सक्षम था। चारों प्राचीन परिवार ताकत में काफी समान थे। हालांकि सीटू और वांग परिवारों की घेराबंदी में रहना निश्चित रूप से तांग परिवार के लिए अच्छा नहीं था। भी क्या पिताजी को चोट लगी है? तांग रुयान का दिल तेजी से धड़कने लगा और उसके चेहरे पर गंभीर अभिव्यक्ति दिखाई दी। वह सोच रही थी कि क्या उसके पिता उसे, बेकार लड़की को, अपनी बेटी के रूप में स्वीकार करेंगे। वैसे भी तांग परिवार संकट में था। दो दुश्मन परिवारों और उसके पिता के घायल होने से। रुयान, तुम्हें पता नहीं था। जिया युमेंग ने उस लड़की को घूर कर देखा जिसने कुछ देर पहले ही कहा था कि वह उसे बेस सिटी दिखाना चाहती थी। जिया युमेंग इस मामले में तांग रुयान की अज्ञानता पर शायद ही विश्वास कर सकी। जिया युमेंग यह समझने में असमर्थ थी कि तांग रुयान को अंधेरे में क्यों रखा गया था। तांग रुयान वापस होश में आ गई। उसने अपने सबसे अच्छे दोस्त को नहीं समझाया। एक क्षण की शांति के बाद तांग रुयान पलटा। वरुण अभी भी अपने ग्राहकों के नोट्स ले रहा था। तांग रुयान ने अपना मन बना लिया। जियो मेंग, उसने कहा, मुझे यह बताने के लिए धन्यवाद। मुझे खेद है लेकिन मैं आपका साथ नहीं दे सकता। मुझे वापस जाना होगा। उसके बारे में चिंता मत करो। लेकिन यदि आप वापस जाने के लिए दृढ़ हैं तो आपको सावधान रहना चाहिए। जियो युमेंग चिंतित थी। वह तांग रुयान को अपने परिवार की सहायता के लिए वापस जाने से नहीं रोक सकती थी। तांग रुयान ने काउंटर की ओर कदम बढ़ाया। वरुण ने अभी कुछ लिखना समाप्त ही किया था कि उसे तांग रुयान की आवाज सुनाई दी। सु हाँ। वरुण ने उसकी ओर देखा। मैं कुछ दिनों की छुट्टी लेना चाहता हूं, तांग रुयान ने फुसफुसाते हुए कहा। वरुण आश्चर्यचकित था। वह छुट्टी क्यों मांग रही थी? किस लिए? कुछ नहीं, मैं बस कुछ दिनों की छुट्टी लेना चाहता हूं, तांग रुयान ने बड़बड़ाते हुए कहा। वह वरुण को उस झमेले में नहीं डालना चाहती थी। तुम्हें क्या लगता है यह जगह क्या है? यदि आप मुझे तर्कसंगत कारण नहीं बता सकते तो मैं वह अनुरोध स्वीकार नहीं करूंगा, वरुण ने उसे ठुकरा दिया। लाइन में इंतजार कर रहे ग्राहक तांग रुयान को आश्चर्य से देखने लगे। वरुण के लिए काम करती थी ये लड़की? वह कितना दुस्साहसी है। वह उस महान युद्धप्रिय योद्धा को बिना कोई कारण बताए छुट्टी मांग रही थी और ऐसा करते समय वह बहुत साहसी लग रही थी। तांग रुयान अवाक रह गया। मेरा दोस्त यहाँ है। मैं कुछ दिन की छुट्टी लेना चाहता हूँ और उसे घूमना चाहता हूँ। उसने जिया युमेंग की ओर इशारा किया। जिया युमेंग ने तुरंत एक प्यारी सी मुस्कान बिखेरी और वरुण की ओर हाथ हिलाया। जिया युमेंग के पीछे खड़ा शीर्षक वाला बूढ़ा व्यक्ति घबराया हुआ था। उसने अपने चेहरे पर मुस्कुराहट ला दी और वरुण की ओर सिर हिलाया। वरुण ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं। स्थान जल्द ही भरे जाने वाले हैं, आप तब तक काम से निकल सकते हैं। अगर आप अपने दोस्त का साथ बनाए रखना चाहते हैं तो आपको कोई छुट्टी मांगने की जरूरत नहीं है। आप काम के बाद उसे बस दिखा सकते हैं।
आपको क्या लगता है आपको कितने समय की आवश्यकता है? तांग रुयान ने एक सेकंड की चुप्पी के बाद उत्तर दिया, मैं दो तीन दिन की छुट्टी लेना चाहता हूँ। मैं उसके साथ लंबे समय तक रहना चाहता हूँ और मैं पूरे दिन यहाँ नहीं रहना चाहता। जब उसने आखिरी वाक्य कहा तो उसने अपनी उंगलियाँ भींच लीं। उसके परिचित लोग जानते थे कि यह उसके झूठ बोलने का संकेत है। तुम यहाँ नहीं रहना चाहते। वरुण ने भौहें सिकोड़ लीं। उसने उसका ऊपर नीचे नाप लिया और उसकी भिंची हुई उंगलियों पर ध्यान दिया। मुझे सच बताओ, आप क्या करने जा रहे हैं? आपको तीन दिन की छुट्टी की आवश्यकता क्यों है? यदि आप यहाँ नहीं हैं तो ग्राहकों के मामले में मेरी मदद कौन करेगा? कोई बात नहीं, मैं यह आपसे नहीं सुनना चाहता। आप दोनों कृपया एक क्षण के लिए आए। घबराए हुए और उत्सुकता से जिया युमेंग और बूढ़े व्यक्ति ने साहस जुटाया और करीब आ गए। आपसे मिलकर अच्छा लगा, सर, दोनों ने सम्मानपूर्वक कहा। वे कनखियों से वरुण को देखते रहे। बूढ़े को अपनी भूल न रोक पाने का पछतावा हुआ। उसे डर था कि टैंग रुयान की वजह से वरुण भी उन पर अपना गुस्सा उतारेगा। जिया परिवार एक महान युद्ध के पालतू योद्धा को परेशान करने का जोखिम नहीं उठा सकता था, न ही इस मामले में तांग परिवार। क्या वह आपका साथ देने के लिए तीन दिन की छुट्टी मांग रही है? वरुण ने पूछा। वरुण की नजरों के सामने दोनों सहज महसूस नहीं कर रहे थे। इस समय वरुण अब एक औसत युवा व्यक्ति की तरह नहीं दिख रहे थे। उसकी गरिमा ने उन्हें आदर का अनुभव कराया। उन्हें मत डराओ, तांग रुयान ने जल्दी से कहा। एक बार जब जिया युमेंग को लगा कि वह निशाना है तो उसका चेहरा पीला पड़ गया। उसे लगा कि जरा सी हरकत पर वह टुकड़े टुकड़े हो जाएगी। खतरे की उस ईमानदार अनुभूति ने उसके दिल को लगभग रोक दिया। बूढ़ा ठंडे पसीने से लथपथ था। स्वाभाविक रूप से वह एक प्रसिद्ध युद्ध योद्धा से झूठ नहीं बोलना चाहेगा। सर, कृपया हम पर नाराज न हो। लेडी टैंग अपने परिवार से मिलने वापस जाना चाहती है, इसका हमसे कोई लेना देना नहीं है। सर, कृपया मुझे माफ कर दीजिए। मैंने वह कहा है जो मुझे नहीं कहना चाहिए था। मुझे माफ करें। वह अपनी गलती का दोष अपने ऊपर लेना चाहता था। यदि वरुण किसी को दंड दे तो उसका पतन हो सकता है। कम से कम जिया परिवार सुरक्षित रहेगा। तांग परिवार से मिलने वापस जा रहे हैं? आश्चर्यचकित होकर वरुण तांग रुयान की ओर मुड़ा। क्यों? उसने पूछा। तांग रुयान अपने झूठ का पता चलने के बाद से नाखुश थी। लड़की ने वरुण की आंखों में देखने से डरते हुए अपना सिर नीचे कर लिया। तांग परिवार संकट में है। मुझे मुझे जाना होगा। लेकिन टैंग परिवार ने तुम्हें भगा दिया है। अब आप टैंग परिवार के व्यक्ति नहीं हैं, वरुण ने उसकी आंखों में देखा। वरुण को यह अभी भी अच्छी तरह याद है, मानो यह एक दिन पहले ही हुआ हो। सुप्रीमेसी लीग के दौरान उनकी मुलाकात तांग रुयान की छोटी बहन से हुई थी, जो तांग परिवार की वर्तमान भावी मुखिया थी। जब उसने कहा, अगर वह तुम्हें परेशान करती है तो उसे मार डालो, वह बहुत शांत लग रही थी। वरुण उस लड़की को उन क्रूर शब्दों के लिए माफ करने में असमर्थ हो गया। तांग रुयान ने अपना सिर उठाया। उसने शांत होकर दावा किया, लेकिन मेरे अंदर अभी भी टैंग परिवार का खून है। मैं जानता हूं कि उन्होंने कभी भी मेरे साथ ऐसा व्यवहार नहीं किया, लेकिन फिर भी मैं टैंग परिवार से हूं। अगर वे मुझे स्वीकार नहीं करते तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। तथ्य तो तथ्य हैं।
वरुण हिल गया। अचानक चारों ओर एक उज्ज्वल चमक थी। लड़की, क्या आप कह रहे हैं कि आपने फैसला कर लिया है? उसने पूछा। हाँ, मुझे जाना है। कैसा कष्ट! यदि आप वहां जाएंगे तो आप क्या कर सकते हैं? तांग रुयान ने चुप्पी के साथ उत्तर दिया। वह सातवीं रैंक पर थी। भले ही उसके पास योग्य युद्ध पालतू जानवर थे जो उसकी ताकत बढ़ा सकते थे, यह सीटू और वांग परिवार ही थे जिनसे उसे निपटना था। उन्नत युद्ध पालतू योद्धाओं का उनके लिए कोई मतलब नहीं था। अगर वह शीर्षक वाली रैंक पर भी होती तो भी उसे ज्यादा मदद नहीं मिलती। अगर मैं उनके साथ नहीं रह सकता तो मुझे उनके साथ दफनाया जाए। अंत में तांग रुयान ने अपना उत्तर दिया। वरुण का दिल छू गया। वह उसकी अपेक्षा से अधिक दृढ़ थी। अब जब आप आत्मघाती मिशन पर हैं तो यह मुझे आपको वापस जाने से रोकने के लिए और अधिक कारण देता है। वरुण ने उसके सिर पर हाथ फेरा। आप मेरे अस्थायी कर्मचारी हैं। यदि तुम मर गए तो मुझे कहां जाकर दूसरा ढूंढना चाहिए। आपने बताया था कि आप पूरे दिन यहां रुकना नहीं चाहते थे। उन्हें तुम क्या जानते हो? मुझे लोगों को वह करने के लिए मजबूर करना पसंद है जो वे नहीं करना चाहते। तो आज से अपना सारा समय यहीं बिताने के लिए तैयार रहें। टैंग रुयान ने वरुण को देखा। उसने जबरदस्ती कड़वी मुस्कान बिखेरी। वरुण ही वह व्यक्ति था जिसने उसे पकड़ लिया था, लेकिन उसे एहसास हुआ था कि वरुण एक दुष्ट मुंह वाला दयालु व्यक्ति था। ऐसा मत करो, तांग रुयान ने फिर से अपना सिर नीचे कर लिया। मैं इसके लायक नहीं हूं। मुझे वापस जाना होगा। जरूर आप जा सकते हैं, लेकिन यह आत्मघाती मिशन नहीं हो सकता, वरुण ने कहा। अपने पारिवारिक मामलों को सुलझाने के बाद वापस आए और मेरे लिए काम करना जारी रखें। तांग रुयान ने कड़वी मुस्कान के साथ उत्तर दिया, अगर मैं इससे बच सका तो मैं वापस आऊंगा। जब तक तुम चाहोगे तुम करोगे, वरुण ने हाथ हिलाया। मैं अपने पालतू जानवर को तुम्हारे साथ चलने के लिए कहूंगा। आइए बाद में इस मामले पर फिर से विचार करें। आज तो बस अपना काम करो। तांग रुयान की आंखें आशा से चमक उठीं। क्या उसने अभी कहा कि वह मुझे अपना युद्ध पालतू जानवर उधार देगा? वह अच्छी तरह जानती थी कि वरुण के योद्धा कितने तेजस्वी हैं। उसके युद्ध के पालतू जानवर पशु राजाओं के समान ही शक्तिशाली थे। यदि वह एक जानवर राजा के साथ वापस जा सकती है तो यह तांग परिवार के लिए बहुत मददगार होगा। धन्यवाद, तांग रुयान ने अपनी आवाज धीमी करते हुए कहा। वरुण ने उसे दूर हटने का इशारा किया। तांग रुयान बिना किसी देरी के अपने पोस्ट पर वापस चली गई। उनके आसपास के ग्राहकों ने बातचीत सुनी और उत्सुकता से उस पर नजर डाली। यदि उन्होंने सही सुना होता तो जिस तांग परिवार के बारे में वे बात कर रहे थे वह चार प्राचीन परिवारों में से एक था। कुछ लोगों ने अद्भुत कल्पना के साथ कहानी तैयार की थी। उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था कि एक प्रसिद्ध युद्ध योद्धा के लिए काम करने वाली लड़की तांग परिवार से थी। चूंकि प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा उसकी मदद करने जा रहा था और उसे एक युद्ध पालतू जानवर उधार देने जा रहा था, वे ताकतें जो तांग परिवार के पीछे जा रही थीं, एक आपदा के लिए थीं। जल्द ही सिस्टम ने वरुण को सचेत किया कि सभी स्पॉट ले लिए गए हैं।
जिसमें नर्सिंग पेन भी शामिल है। वरुण ने अपनी कलम नीचे रखी और घोषणा की, हमारे पास कोई जगह नहीं बची है। कृपया अगली बार आएँ। ग्राहक यह देखकर आश्चर्यचकित रह गए कि कोई और जगह नहीं बची जैसी बात थी। अन्य स्टोर कभी भी किसी ग्राहक को मना नहीं करेंगे। इस तथ्य को जोड़ने पर ग्राहकों को एक स्पष्टीकरण मिला कि वरुण एक प्रसिद्ध युद्ध योद्धा था। वे अब भी इस विश्वास में थे कि स्टोर चलाना वरुण का ध्यान उनके जीवन में नहीं था, बल्कि उनका शगल था। जहाँ तक अधिक पैसा कमाने की बात है, एक महान युद्ध के पालतू योद्धा को पैसे की जरूरत नहीं थी। हालाँकि ग्राहकों को निराश होकर वापस जाना पड़ा। बाद में वरुण ने तांग रुयान, लड़की और बूढ़े व्यक्ति को उसके पास आने के लिए कहा। आपने तांग रुयान को तांग परिवार की परेशानियों के बारे में बताया है ना? कोई विवरण न छोड़े। क्या हुआ? तांग परिवार कब से मुसीबत में है? जैसे ही वे वरुण के सामने खड़े हुए, जिया युमेंग और बूढ़ा व्यक्ति कांपने से खुद को नहीं रोक सके। जिया युमेंग को अंतः साहस मिला। सर, मैंने दूसरों से भी सुना है। सीटो परिवार और वांग परिवार एक साथ काम कर रहे हैं। कई दिन पहले उन्होंने टैंग परिवार के व्यवसायों और कंपनियों पर हमला करना शुरू कर दिया। मैंने सुना है कि वे दोनों परिवार यहीं रुकने वाले नहीं हैं। वे संभवतः अगले कुछ दिनों में सैन्य हमला करेंगे। वरुण ने अपनी भौहें ऊपर उठाईं। सीतू परिवार और वांग परिवार? अत मामला चार प्राचीन परिवारों तक ही सीमित है। क्या आप जानते हैं कि किस वजह से दोनों परिवारों को इस हड़ताल पर एक साथ काम करने के लिए मजबूर होना पड़ा? जिया युमेंग ने उत्तर दिया, हालाँकि अदरक के साथ, मुझे लगता है कि ऐसा इसलिए है क्योंकि तांग परिवार के मुखिया को खेती करते समय चोट लग गई थी। वरुण ने देखा कि तांग रुयान के चेहरे पर चिंतित भाव थे। उसने उसके सिर को हिलाकर रख दिया। चूँकि यह चार प्राचीन परिवारों में से एक है, एकमात्र तथ्य यह है कि परिवार का मुखिया घायल हो गया था, दोनों परिवारों को हड़ताल करने के लिए पर्याप्त कारण नहीं मिलेगा। आखिरकार तब तक उनके बीच अच्छे संबंध थे। उस अचानक हड़ताल का कोई और कारण होगा। भले ही परिवार के मुखिया को चोट लगी हो, परिवार की कमान दूसरों के हाथ में होगी। परिवार का मुखिया सर्वोत्तम पद के शीर्ष पर है। वह सच्चा कारण नहीं है। जिया युमेंग पीला पड़ गया। मैं आपसे झूठ बोलने की हिम्मत नहीं कर सकता, सर। यही मैंने सुना है। बूढ़ा भी उत्तेजित हो गया। सर, हमारी मिस और रुयान सबसे अच्छे दोस्त हैं। हम उसे बेवकूफ बनाने की हिम्मत नहीं करेंगे। मैं अपनी पदवी की शपथ लेने को तैयार हूँ। वरुण ने हाथ हिलाया। शांत हो जाओ। मैं यह नहीं कह रहा कि आपने उससे झूठ बोला है। मैं केवल यह बता रहा हूँ कि इसके अन्य कारण भी हैं। यह आश्चर्य की बात नहीं है कि आप नहीं जानते होंगे। किसी भी तरह वे अगली हड़ताल से मूर्ख नहीं बनेंगे। विजयी परिणाम के प्रति आश्वस्त रहते हुए उन्होंने हड़ताल की योजना बनाई होगी। तांग रुयान अचानक अपने होश में वापस आ गई।
वरुण के विश्लेषण ने उन्हें डरा दिया। तांग परिवार के पास एक ऐसी कलाकृति थी जो पशु राजाओं को मारने के लिए काफी मजबूत थी। सीटू परिवार और वांग परिवार यह अच्छी तरह से जानते थे। वे तांग परिवार को काफी लंबे समय से जानते थे। एकमात्र स्पष्टीकरण यह था कि सीटू और वांग परिवारों ने कुछ ऐसा हासिल कर लिया था जो तांग परिवार की कलाकृतियों को अप्रभावी बना सकता था और उन्हें यह निर्णय लेने का एक कारण मिल गया था कि तांग परिवार को जाना होगा। तांग रुयान का मन भारी महसूस हुआ। उसने बोलने की इच्छा से वरुण की ओर देखा, लेकिन दूसरे विचार पर रुक गई। यदि वरुण अपने प्रभाव को देखते हुए जाकर उसकी मदद कर सकता तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि साइटस और वैन कितने समय से एक साथ योजना बना रहे थे, उन्हें हार माननी होगी। तथापि वरुण एक प्रसिद्ध युद्ध योद्धा थे। वह उसकी और टैन परिवार की मदद क्यों करेगा? तांगो ने वरुण के स्टोर पर हमला करने के लिए सेनाएं भेजी थीं। एक बार दोनों पक्षों में विवाद हो गया। भले ही टैन परिवार द्वारा माफी मांगने और वरुण को खजाने की पेशकश करने के साथ सब कुछ खत्म हो गया था, फिर भी कौन कह सकता है कि वरुण वास्तव में उससे आगे निकल गया है। तांग परिवार क्षेत्र में स्थिति कैसी है? वरुण ने पूछा। जिया युमेंग ने स्पष्ट रूप से उत्तर दिया, तांग परिवार ये दो बेस सिटी में स्थित है जो आपातकाल की स्थिति में प्रवेश कर चुका है और अन्य बेस शहरों से आने वाले लोगों की सावधानीपूर्वक जांच कर रहा है। सीटू परिवार और वांग परिवार फिलहाल शांत हैं। मुझे नहीं पता कि वे कब लड़ाई शुरू करेंगे। हालांकि टैन परिवार ने पहले ही अन्य बेस शहरों में तैनात सभी सदस्यों को वापस बुला लिया है। यह सुनकर तांग रुयान का रंग पीला पड़ गया, लेकिन उसने अपना सिर नीचे झुका लिया ताकि कोई उसके चेहरे पर दर्द न देख सके। वरुण ने उस पर एक नजर डाली। वह उसे वापस नहीं जाने देगा क्योंकि तांग परिवार ने उसे त्याग दिया था। उसने उसे मनाने की कोशिश की लेकिन असफल रहा। इस प्रकार उसने सोचा कि मामले को खत्म करने के लिए उसे उसे जाने भी देना चाहिए। मुझे विश्वास है कि यह तेज होगा। कुछ सोचने के बाद वरुण ने जिया युमेंग और उसके साथ मौजूद बूढ़े व्यक्ति से कहा, मुझे यह बताने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपके पास कोई अन्य व्यवसाय है तो आप वापस जा सकते हैं। बूढ़े व्यक्ति ने वरुण को धन्यवाद दिया और जिया युमेंग के साथ जाने के लिए जल्दी किया। वहां वरुण के साथ रहना उनके लिए बहुत तनावपूर्ण था। इससे वरुण के पास स्टोर में टैंग रुयान और झोंग लिंगटोंग रह गए। मैं फ्रॉस्टी को तुम्हारे साथ ले जाऊंगा। तुम कम से कम जीवित तो वापस आ जाओगे, वरुण ने तांग रुयान से कहा। फ्रॉस्टी कौन सा है? तांग रुयान भ्रमित था। वरुण ने छोटे कंकाल को बुलाया। उन्होंने अंतः कंकाल का नाम फ्रॉस्टी रखा। सबसे पहले वरुण ने सोचा था कि इन्फर्नो ड्रैगन पर्याप्त होगा। यह चार प्राचीन परिवारों में से किसी के लिए एक बड़ा खतरा होता। हालांकि फिर उन्हें पता चला कि दो परिवार एक साथ काम कर रहे थे। इस डर से कि दोनों परिवारों के पास कोई तुरुप का इक्का है, वरुण ने फैसला किया कि लिटिल स्केलेटन एक सुरक्षित दाव है क्योंकि वह उसके साथ नहीं रहेगा। यहां तक कि परलोक का स्वर्गीय राजा भी छोटे कंकाल को मारने में सक्षम नहीं होगा। जीवित रहने की इसकी क्षमता का परीक्षण पर्पल ब्लड ड्रैगन के दायरे में किया गया था।
फेट रियलम के उन बैंगनी खून वाले ड्रैगन को उसके पालतू जानवर को मारने की कोशिश करने में बहुत कठिनाई हो रही थी। तांग रुयान बहुत खुश था। वह जानती थी कि वरुण के सभी युद्ध पालतू जानवरों में नाजुक दिखने वाला छोटा कंकाल वास्तव में सबसे शक्तिशाली था। धन्यवाद। उसे कोई अन्य शब्द नहीं मिले और धन्यवाद कहना उसका आभार व्यक्त करने के लिए पर्याप्त नहीं था। उसे उसके दयालु भाव को याद रखना होगा। सुनो प्रिय, यहीं मौसी के पास जाओ और उनका ख्याल रखना। उसे मरने मत दो, वरुण ने छोटे कंकाल की चिकनी खोपड़ी को थपथपाया। तांग रुयान लिटिल स्केलेटन को इस जानकारी को पचाने में कुछ सेकंड लगे। छोटे कंकाल ने थोड़ी देर बाद सिर हिलाया। ऐसा लग रहा था कि छोटे कंकाल को अपनी सजगता की जांच करने की आवश्यकता है। वरुण को तब तक इसकी आदत हो चुकी थी। भले ही लिटिल स्केलेटन सबसे अच्छा संचारक नहीं था, वह सबसे अच्छा लड़ाकू था। उसका सबसे हिंसक लड़ाई का पालतू जानवर। वरुण ने कहा, उसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश करने वाले किसी भी व्यक्ति को मार डालो। छोटे कंकाल ने सिर हिलाया। वरुण मुस्कुराया। जैसे ही उसने तांग रुयान को देखा, उसे याद आया कि झोंग परिवार ने एक बार उसे कुछ जड़ी बूटियां दी थीं जो उसकी सूक्ष्म शक्तियों को बढ़ा सकती थीं। उसने कभी भी उनका उपयोग नहीं किया था और अब उसे उनकी आवश्यकता नहीं होगी क्योंकि वह आशूरा राजा के खून और ड्रैगन क्षेत्र में मिली जड़ी बूटियों की बदौलत नौवीं रैंक पर पहुंच गया था। वे जड़ी बूटियां सातवें या आठवें क्रम के लोगों के लिए उपयुक्त थीं। आपकी रैंक बहुत कम है। कोई भी शीर्षक वाला युद्ध पालतू योद्धा आपको अंतरिक्ष में हमलों से मार सकता है। छोटा कंकाल हर समय आप पर नजर नहीं रख सकता। मेरे पास कुछ जड़ी बूटियां हैं, उन्हें ले जाओ और आठवीं रैंक तक पहुंचने का प्रयास करो, वरुण ने अपने भंडारण स्थान से जड़ी बूटियां निकालते हुए कहा। तांग रुयान अवाक रह गया। वह वरुण की जहरीली बातों की आदी हो गई थी। वह अपनी सातवीं रैंक के कारण चिंतित थी। एक समय उसे अपनी उपलब्धि पर गर्व था। अपने सभी साथियों की तुलना में उसने उत्कृष्ट प्रदर्शन किया था। उसे अपनी प्रतिभा पर गर्व था। हालांकि सन की वरुण से मिलने के बाद, जिसमें शीर्षक वाले और यहां तक कि प्रसिद्ध युद्ध के पालतू योद्धा भी शामिल थे, उसे एहसास हुआ कि सातवीं रैंक कुछ भी नहीं थी। क्या इसमें बहुत अधिक समय लगेगा? क्या होगा अगर जब तक मैं वापस जाऊंगा, तांग परिवार पहले ही जा चुका होगा? तांग रुयान ने अपनी चिंता व्यक्त की। वरुण ने उसकी ओर आंखें घुमाईं। ज्यादा मत सोचो। आपके मित्र ने कहा कि उन्होंने अभी तक लड़ाई शुरू नहीं की है। वे सभी बहुत बड़े परिवार हैं और भले ही उन्होंने वास्तव में लड़ाई शुरू कर दी हो, लड़ाई इतनी जल्दी खत्म नहीं होगी। यदि आप चिंतित हैं तो मेरा सुझाव है कि आप एक और सेकंड बर्बाद न करें। उसने उसे जड़ी बूटियां फेंक दी। तांग रुयान ने कुछ देर सोचा और महसूस किया कि वरुण की बातें समझ में आ गईं। वह जड़ी बूटियों को अपने साथ परीक्षण कक्ष में ले गई। वरुण ने झोंग लिंगटोंग को नोटबुक लाने के लिए कहा ताकि वह जानकारी के अनुसार पालतू जानवरों को वर्गीकृत कर सके। जब वरुण ने ऊर्जा बिंदुओं की संख्या की जांच की तो वह रोमांचित हो गए। उन्होंने उस दिन अड़सठ मिलियन एनर्जी पॉइंट बनाए थे। सभी ग्राहकों ने उन्नत पालतू जानवरों के लिए प्रशिक्षण को चुना था और अधिकांश ने पेशेवर प्रशिक्षण को भी चुना था। उसके पास कुल मिलाकर नब्बे मिलियन ऊर्जा बिंदु थे।
एक और दस मिलियन और उसके पास एक सौ मिलियन ऊर्जा बिंदु होंगे। वरुण को इस बात पर यकीन ही नहीं हुआ। बेशक सभी पालतू जानवरों को प्रशिक्षित करने में काफी समय लगेगा, इसीलिए वह तांग रुयान के साथ जाने में असमर्थ था। एक बात के लिए उसे तांग परिवार पसंद नहीं था। इसके अलावा वह बहुत व्यस्त था। छोटा कंकाल अकेला ही काम करेगा। यह कम से कम तांग रुयान को सुरक्षित रखेगा। जहां तक तांग परिवार के अस्तित्व की बात है, यह वरुण की चिंता का विषय नहीं था। स्टोर को अपग्रेड करें, वरुण ने खुद से कहा। इससे उसे 10 मिलियन ऊर्जा अंक खर्च होंगे। स्टोर को चौथे स्तर पर अपग्रेड करने के लिए एक अरब ऊर्जा बिंदुओं की आवश्यकता होगी। मौजूदा अपग्रेड से सौ गुना ज्यादा। चेकिंग हो रही है। पहली आवश्यकता पूरी हो गई। दूसरी आवश्यकता पूरी हुई। तीसरी शर्त पूरी हुई। स्टोर अपग्रेड की शुरुआत। अपग्रेड प्रक्रिया 24 घंटे तक चलेगी। इस बीच सिस्टम का रखरखाव जारी रहेगा। केवल प्रारंभिक से उन्नत खेती स्थल ही उपलब्ध होंगे। शीर्षस्तरीय खेती स्थल फिलहाल बंद रहेंगे। ऊर्जा अंक घटाए जा रहे हैं। अपग्रेड शुरू किया गया। जब वरुण ने उन संदेशों को सुना तो उसकी भौहें तन गईं। सिस्टम आपको बनाए रखने की आवश्यकता क्यों है? मैंने सोचा था कि आप मूर्ख हैं। सबसे चतुर प्रणाली। रखरखाव का मतलब आराम है। पूरे समय एक बेकार मेजबान पर नजर रखने से सिस्टम थक गया है, सिस्टम ने खंडन किया। वरुण इस बात से हैरान थे कि सिस्टम ने जहरीली बातें सीख लीं। सिस्टम को वह कहां से मिला? जब अपग्रेड हो रहा था, वरुण ने सोचा कि वह इस समय को पालतू जानवरों के प्रशिक्षण में बिता सकते हैं। इस बार उन्होंने जो साधना स्थल चुने उनमें से अधिकांश देवत्व से संबंधित थे। उसने डस्क से वादा किया था, जिसने हाल ही में उसे सिन कटर सिखाया था, वह उसके लिए उस देवी को ढूंढेगा। देवता आमतौर पर जटिल वातावरण का आनंद लेते थे जो कई तत्वों से समृद्ध था। लिटिल स्केलेटन जैसे प्राणियों के अलावा अन्य सभी प्राणियों को ऐसी दिव्यताओं में प्रशिक्षित किया जा सकता है। हकीकत में एक दिन गुजर गया, लेकिन वरुण ने दस दिन दिव्य लोक में बिताए थे। जिन चार युद्ध पालतू जानवरों को वह अपने साथ ले गया था उनमें औसत से अधिक योग्यता हो गई थी। कुछ और दिन और चार युद्ध पालतू जानवरों का प्रशिक्षण पूरा हो जाएगा। दैवीय ऊर्जा पाप काटने वाले के साथ बेहतर से बेहतर संलयन कर रही है। वरुण पिछले दस दिनों के दौरान दैवीय ऊर्जा को अवशोषित कर रहे थे और जब उन्होंने दैवीय ऊर्जा की ताकत बढ़ाने के लिए सिन कटर हमला किया तो वह दैवीय ऊर्जा का उपयोग करने का भी प्रयास कर रहे थे। यह एक अच्छा विचार था, लेकिन उन्हें अच्छी शुरुआत नहीं मिली। आशूरा ऊर्जा ने दैवीय ऊर्जा को विकर्षित किया। इससे पहले कि वह अपनी तलवार खींचता, दो विरोधी प्रकार की ऊर्जा ने उसे टुकड़े टुकड़े कर दिया था। दस दिनों के दौरान दर्जनों मौतों और कई प्रयासों के बाद आखिरकार जब उसने पाप कटर का उपयोग किया तो वह कुछ दिव्य ऊर्जा जोड़ने में सक्षम हो गया। जैसी कि उसे आशा थी, कौशल पहले से भी अधिक शक्तिशाली हो गया। लेकिन एकीकरण में सुधार के लिए उन्हें और प्रयास करने होंगे। जब वह अपने स्टोर पर लौटा तब तक अपग्रेड पूरा हो चुका था। वरुण ने पूरे स्टोर एरिया का एक दृश्य खींचा। उसके दिमाग में स्टोर का तीन डी मॉडल आया। उसके द्वारा पहले खरीदी गई अतिरिक्त संपत्तियां आधिकारिक तौर पर स्टोर का हिस्सा बन गई थीं।
सड़क के उस तरफ की लगभग सभी जगहें उसकी थीं। उनके स्टोर ने पहले की तुलना में बहुत बड़े क्षेत्र को कवर किया। स्टोरफ्रंट एक बॉलरूम जितना बड़ा था। विशाल लॉबी में सैकड़ों लोग रह सकते थे। छत सौ मीटर से अधिक ऊंची थी। यहां तक कि विशाल युद्ध पालतू जानवर भी वहां आसानी से खड़े हो सकते थे। यह एक शानदार इमारत थी। वरुण ने बिक्री पर या किराए पर उपलब्ध पालतू जानवरों के लिए एक डिस्प्ले रूम भी देखा। डिस्प्ले रूम ने पूरी जगह का लगभग आधा हिस्सा घेर लिया। बिक्री के लिए और किराए के लिए सभी पालतू जानवरों को कुछ डिस्प्ले स्टैंडों पर रखा जाएगा और किनारे पर उनके बारे में परिचय दिया जाएगा। इससे ग्राहकों को आसानी से यह निर्धारित करने में सहायता मिलेगी कि उन्हें कौन सा पसंद है। नर्सिंग पेनों की कुल संख्या पिछले 20 से बढ़कर 40 हो गई है और भंडारण स्थान में स्थान बढ़ाकर 80 कर दिया गया है। मैं कुल मिलाकर 120 पालतू जानवर ले सकता हूं। नर्सिंग पेन को उन्नत नर्सिंग पेन में अपग्रेड किया जा सकता है। वरुण उस दुकान के चारों ओर घूमे जो और भी शानदार हो गई थी। उसने सिस्टम की दुकान को अपने दिमाग में खींच लिया। सिस्टम की दुकान वर्तमान में तीसरे स्तर पर भी थी और वह एक पृष्ठ पर प्रदर्शित छह वस्तुओं को देखने में सक्षम था। काला कछुआ ढाल, प्राथमिक दिव्य कौशल 10 लाख ऊर्जा बिंदु। ब्लड ऑफ फेदर ड्रैगन, सामग्री शून्य दशमलव छह दो मिलियन ऊर्जा बिंदु। उन्नत जानवर पकड़ने वाली अंगूठी, उन्नत संस्करण आधा मिलियन ऊर्जा बिंदु। वरुण की आंखें चमक उठीं। पहला आइटम एक प्राथमिक दिव्य कौशल था। हालांकि यह एक प्राथमिक कौशल था, फिर भी यह एक दैवीय कौशल था। दुकान में अधिकांश वस्तुओं की कीमत सैकड़ों हजारों एनर्जी पॉइंट्स होगी और सबसे सस्ती चीज की कीमत दो लाख एनर्जी पॉइंट्स होगी। इस उन्नत उन्नत जानवर पकड़ने वाली अंगूठी के साथ एक जानवर राजा को पकड़ने की संभावना तीस परसेंट है। वरुण ने उत्सुकता से अंगूठी खरीदी। मूल उन्नत जानवर पकड़ने वाली अंगूठी में जानवर राजा को पकड़ने की केवल दस परसेंट संभावना थी। जब उसकी किस्मत खराब थी तो वह दस अंगूठियां भी इस्तेमाल कर सकता था और उसे एक जानवर भी नहीं मिलता था। राजा अंगूठी के उन्नत संस्करण की लागत बहुत अधिक होगी, लेकिन संभावनाएं बहुत अधिक थीं। वरुण के अनुभव के अनुसार यदि वह पहले एक जानवर राजा को चोट पहुंचा सकता है और फिर अंगूठी के उन्नत संस्करण का उपयोग कर सकता है, तो उसका मानना था कि उस पर कब्जा करने की संभावना पचास या साठ परसेंट तक बढ़ाई जा सकती है। वह अद्भुत होगा। आखिरकार जानवर राजा महासागर राज्य या भाग्य राज्य में भी हो सकता है। वह उन्नत संस्करण के साथ फेट स्टेट के शिखर पर भी किसी को पकड़ सकता था। यह कमाल का है। हो सकता है मैं जोआना से कह सकूं कि अगली बार जब मैं डेमिगॉड दफनाने जाऊं तो फेट स्टेट के शिखर पर एक जानवर राजा को पीटने के लिए किसी को भेजूं। अगर मैं एक को पकड़कर यहां बेच सकूं तो मैं इसे कई सौ मिलियन में बेच सकता हूं। क्या खूब बात है। वरुण उत्साहित थे। भाग्य राज्य के चरम पर वह एक पालतू जानवर के साथ अनुबंध पर हस्ताक्षर नहीं कर सका। उसे फिलहाल इसे किनारे रखना होगा या इसे बेचना होगा और केवल शून्य राज्य के लोगों के पास ही ऐसा पालतू जानवर होगा। मैं ब्लैक टोर्टोइस शील्ड भी लेने जा रहा हूं। उसने तनिक भी संकोच नहीं किया। चूंकि उसके पास 80 मिलियन से अधिक ऊर्जा बिंदु बचे थे, इसलिए 10 लाख खर्च करना कुछ भी नहीं था। शीघ्र ही उसके मन में एक सुनहरी चमक प्रकट हो गई। सिस्टम पूछ रहा था कि क्या वह तुरंत कौशल लेना चाहता है।
वरुण सिस्टम की दुकान से खरीदे गए कौशल को किसी और को हस्तांतरित नहीं कर सकता था, जब तक कि उसे कौशल में महारत हासिल करने के बाद किसी को मौखिक रूप से नहीं सिखाना था। हाँ। इसके तुरंत बाद वरुण के दिमाग में सूचनाओं का सैलाब उमड़ पड़ा। स्तब्ध होकर वरुण ने जमीन पर एक विशाल काला कछुआ खड़ा देखा और उसके खोल पर अजीब पैटर्न बने हुए थे, जो रहस्यमय नियमों का वर्णन कर रहे थे। पैटर्न बढ़ते गए और बढ़ते गए जब तक कि उन्होंने वरुण को डुबो नहीं दिया। अगले ही पल वह होश में आ गया। वह अभी भी कुछ रेखाएं और पैटर्न देख सकता था। उसने सोचा कि उसने कुछ सीखा है, लेकिन एक ही समय में उसे कुछ भी समझ नहीं आया। उसने अवचेतन रूप से अपनी सूक्ष्म शक्तियों को संगठित करना शुरू कर दिया, जो भंवरों में एक अजीब रेखा के साथ चलती थीं। भनभनाहट। अचानक उसमें से एक सुनहरी चमक फूट पड़ी। काले कछुए पर जो अजीब पैटर्न उसने देखा था, वह उस पर अंकित हो गया था। सुनहरी चमक ने एक ढाल बना ली। जैसे ही उसने ढाल की ओर देखा, उसने खुद पर मुक्का मारने की कोशिश की। उसकी मुट्ठी उछल गई और ढाल सुरक्षित रही। वरुण यह बताने में सक्षम थे कि ढाल और उनके बीच सूक्ष्म शक्तियों का एक चक्र था। उसने उस मुक्के में काफी ताकत का इस्तेमाल किया था और फिर भी उससे ढाल को कोई नुकसान नहीं हुआ। उसने यह सुनिश्चित कर लिया था कि ढाल कम से कम किसी जानवर के हमले को रोकने में सक्षम होगी। राजा, अद्भुत। जबकि वह केवल शीर्षक पद पर था, वह पहले से ही अपनी सूक्ष्म शक्तियों के साथ एक ढाल बनाने में सक्षम था, जो एक जानवर राजा की हड़ताल का सामना करने के लिए पर्याप्त मजबूत थी। मैं परीक्षण कक्ष में शील्ड की सीमा का पता लगाऊंगा, वरुण ने खुद से कहा। वह यह बताने में सक्षम था कि ढाल उसकी वर्तमान धारणा से कहीं अधिक मजबूत थी, लेकिन उससे पहले उसे सिस्टम की दुकान को तहस-नहस करना होगा। कौशल और जानवर पकड़ने वाली अंगूठी के अलावा वरुण अन्य वस्तुओं का उपयोग कर सकता था, लेकिन उसे उनकी सख्त जरूरत नहीं थी। उदाहरण के लिए, ड्रैगन रक्त एक अशुद्ध ड्रैगन रक्तरेखा को फेदर ड्रैगन प्रजातियों में से एक शुद्ध में बदल सकता है। ऐसा कहा गया था कि फेदर ड्रैगन्स के पास फेदर स्टेट ब्लड लाइन थी और ऐसी संभावना थी कि फेदर ड्रैगन आगे विकसित हो सकता है और स्टार रैंक तक पहुंच सकता है। लेकिन वह महज एक किंवदंती थी। वास्तविकता में सफल होने की संभावना कम थी। मुझे आश्चर्य है कि अगर मैं इसे बेचूं तो मुझे कितने ऊर्जा अंक मिल सकते हैं। वरुण उत्सुक था। सिस्टम ने उत्तर दिया, विक्रय मूल्य आपके द्वारा यहां भुगतान की गई कीमत के समान है। क्या आपने अपना रखरखाव पूरा कर लिया है? सटीक कहूं तो मैं पूरी तरह से आराम कर चुका हूं। क्या आपने अभी कहा था कि मैं उतनी ही ऊर्जा बिंदु बनाऊंगा जितनी मैं खर्च करूंगा? वास्तव में आप वास्तव में एक बिचौलिए के लिए इसे कठिन बना रहे हैं। वरुण अवाक रह गया। वह उस पर कोई पैसा नहीं कमा सका। लेकिन मैं अभी भी ड्रैगन का खून खरीद सकता हूं और इसे कुछ बार बार आने वाले ग्राहकों को बेच सकता हूं। मैं पैसा तो नहीं कमाऊंगा, लेकिन यह उन बार बार आने वाले ग्राहकों पर एक उपकार है, वरुण ने सोचा। अपने ऊर्जा बिंदुओं के संतुलन पर एक बार फिर नजर डालने के बाद वरुण ने ड्रैगन रक्त भी खरीदा। फिलहाल उसे अन्य वस्तुओं की आवश्यकता नहीं थी, इसलिए उसने पृष्ठ को ताज़ा करना चुना। उसे हर दिन तरोताजा होने का एक मुफ्त मौका मिलेगा। छह नए आइटम सामने आए, इस बार कोई दिव्य कौशल नहीं।
वहाँ मुख्यतः विचित्र सामग्रियाँ और भोजन थे। ट्रैपिंग रस्सी शून्य दशमलव आठ मिलियन ऊर्जा बिंदु। यह एक जानवर राजा की आत्मा को फंसा सकता है, उसे प्राणी के शरीर से दूर ले जा सकता है, इस प्रकार जानवर राजा को स्थिर कर सकता है। वस्तु के प्रभाव ने वरुण को आश्चर्यचकित कर दिया। यह एक रस्सी थी जिसमें सभी जानवर राजाओं को निष्क्रिय करने की शक्ति थी। बेशक जानवर राजा जितना मज़बूत होगा, रिकवरी उतनी ही तेज़ी से होगी। रस्सी एक महासागर राज्य के जानवर राजा को आठ घंटे तक रोक सकती है। लेकिन वह रस्सी फेट स्टेट जानवर राजाओं के पास केवल एक मिनट तक ही टिकेगी। वह रस्सी स्टार रैंक वाले प्राणियों के लिए प्रभावी नहीं है। अपनी वर्तमान ताकत को देखते हुए मैं औसत भाग्य राज्य के जानवरों के राजाओं से आसानी से लड़ सकता हूँ। लेकिन अगर रस्सी मुझे एक मिनट के लिए भाग्य राज्य के शिखर पर एक जानवर राजा को रोकने में मदद कर सकती है तो मैं जीत सकता हूँ। वरुण की आँखें चमक उठीं। आइटम एक उत्कृष्ट कृति थी। इसे खरीदे। शून्य से शून्य दशमलव आठ मिलियन ऊर्जा अंक। उसने भुगतान किया और रस्सी प्राप्त कर ली। वरुण ने अपना स्टोरेज स्पेस चेक किया। भीतर एक सुनहरी रस्सी पड़ी हुई थी। वरुण ने दुकान को फिर से ताज़ा करने का फैसला किया। लेकिन इस बार इसकी कीमत उसे दस लाख होगी। वह इसे वहन कर सकता था क्योंकि उसके पास पर्याप्त ऊर्जा बिंदु थे। ड्रीम इंड्यूसर शून्य दशमलव तीन दो मिलियन ऊर्जा अंक। लक्ष्य की स्मृति को ठीक किया जा सकता है, जिससे लक्ष्य बाद के अनुभवों को एक सपने के रूप में मानने लगे। लक्ष्य उस अवधि के दौरान घटनाओं और संबंधित यादों को भी भूल सकता है। वरुण को समझ नहीं आ रहा था कि वह इस बारे में क्या कहें। स्वप्न प्रेरक। यह नॉकआउट ड्रॉप्स के लिए सिर्फ़ एक फैंसी नाम था। मैं आप पर विश्वास नहीं कर सकता, सिस्टम। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इसे बेचने की? छी। शून्य से शून्य दशमलव तीन दो मिलियन ऊर्जा अंक। वरुण ने स्लॉट में सोल्ड शब्द देखा। सिस्टम, आप इसके लिए बहुत अधिक शुल्क ले रहे हैं। आप इस औषधि के लिए बत्तीस मिलियन सूक्ष्म सिक्के मांग रहे हैं। ऐसी औषधि काले बाज़ार में केवल कुछ सौ रुपए में बेची जाएगी। सिस्टम ने एक क्षण की चुप्पी के बाद उत्तर दिया। अपने उन गंदे विचारों को दूर करो। ड्रीम इंड्यूसर उस तरह से काम नहीं करता है। कुछ गुरु इस औषधि का उपयोग अपने छात्रों को विरासतें सौंपने के लिए करते थे, या लोग इसका उपयोग कुछ गुप्त कौशल का अध्ययन करने के लिए करते थे। हालाँकि यादें खो जाएँगी, लेकिन मांसपेशियाँ लड़ाइयों को नहीं भूलेंगी। कैसी गंदी सोच। मैं नहीं जानता कि आप किस बारे में बात कर रहे हैं। तुम ही दिन भर मेरी ताक झाँक करती हो और मुझे गंदी गंदी बातें कहती हो, वरुण ने जवाब दिया। जासूसी नहीं। अवलोकन करना। यह तो भाड़ में जाए। हर गुजरते दिन के साथ व्यवस्था और अधिक बेशर्म होती जा रही थी। मांसपेशियाँ नहीं भूलेंगी। मेरा मानना है कि यह वास्तव में एक अच्छी खरीदारी है। कितनी शर्म की बात है, वरुण ने आह भरी। इसमें शर्म की बात क्या है?
मुझे इस अच्छी चीज का उपयोग सही उद्देश्यों के लिए करना है। वरुण ने ड्रीम इंड्यूसर को हटा दिया और रिफ्रेश और खरीदारी का एक और दौर शुरू किया। उन्होंने दुकान को कई बार ताज़ा किया और केवल तभी बंद किया जब लागत रिकॉर्ड ऊंचाई तक बढ़ गई। प्रयासों के दौरान उन्हें एक और हुनर मिला, जिसका नाम था रॉकडेश। यह काले कछुए की ढाल के समान ही दुर्लभ था, दोनों प्राथमिक दिव्य कौशल। रॉक देश अधिक आक्रामक था। वरुण ने कौशल पुस्तक खरीदने के तुरंत बाद उसे आत्मसात कर लिया। अंतरिक्ष के नियमों को कौशल में एकीकृत किया गया। ऐसे में अंतरिक्ष की कार्य प्रणाली के बारे में उनकी समझ गहरी हो गई थी। यदि महासागर राज्य में एक प्रसिद्ध युद्ध पालतू योद्धा को कौशल सीखना था तो उक्त व्यक्ति के लिए टेलीपोर्टेशन में महारत हासिल करने का मौका होगा। यह शून्य अवस्था के लिए अद्वितीय होना चाहिए। वरुण ने दो और उन्नत जानवर पकड़ने वाली अंगूठियां भी खरीदी। उन्होंने मरे हुए परिवार के पालतू जानवरों के लिए भोजन भी खरीदा था, अशुद्धता का खून। मरे हुए परिवार के अधिकांश पालतू जानवरों के लिए अशुद्धता का खून स्वादिष्ट था। भोजन मरे हुए प्राणियों के लिए ऊर्जा बढ़ा सकता है और उत्परिवर्तन को भी प्रेरित कर सकता है। हालांकि मरे हुए परिवार के अधिक उन्नत प्राणियों के लिए अशुद्धता का रक्त उत्परिवर्तन को प्रेरित नहीं करेगा। वरुण ने इसे लिटिल स्केलेटन के लिए खरीदा था ताकि इसकी ऊर्जा बढ़ सके। चूंकि लिटिल स्केलेटन में स्केलेटन किंग की रक्तरेखा थी, इसलिए भोजन लिटिल स्केलेटन को विकसित नहीं कर पाएगा। उसने दुकान बंद कर दी और अपनी दुकान के चारों ओर घूमने लगा। वह परीक्षण कक्ष में गया और देखा कि कमरा पहले की तुलना में बहुत अधिक विशाल था। कमरा एक महासागर को फिर से बनाने के लिए तैयार किया गया था। बड़ी बड़ी लहरें नीचे गिरने से पहले ऊंची उठ गईं। तांग रुयान समुद्र तट पर बैठी थी, उसके चारों ओर हल्की हरी चमक थी। वह ग्लास बुलवार की खेती कर रही थी। वरुण को लगा कि वह अब भी सातवीं रैंक पर हैं। वह अजीब नहीं था। आखिर एक दिन तो हकीकत में ही बीत गया। हालांकि जड़ी बूटियां उसकी मदद कर सकती थीं, लेकिन वह एक ही बार में सभी जड़ी बूटियां अवशोषित नहीं कर सकती थी। यह पर्याप्त तेज नहीं है। वरुण ने सिर हिलाया। अचानक उसे ड्रीम इंड्यूसर की याद आ गई। वरुण ने एक तरकीब सोची। उन्होंने सिस्टम से पुष्टि मांगी, अगर मैं उस पर ड्रीम इंड्यूसर का उपयोग करता हूं तो क्या मैं उसे खेती स्थल पर ले जा सकता हूं? सिस्टम में उल्लेख किया गया था कि मांसपेशियों की मेमोरी रखी जाएगी। यदि यह सच था तो वह उसकी पूरी क्षमता का उपयोग करने में उसकी मदद कर सकता था। उसे इस बात की चिंता नहीं थी कि उसके पास खेती स्थलों की कोई स्मृति है। सकारात्मक, सिस्टम ने उत्तर दिया, लेकिन आपको एक अनुबंध पर हस्ताक्षर करना होगा और उसे अपना पालतू बनाना होगा। वास्तव में? वरुण आश्चर्यचकित था। वास्तव में? कोई आश्चर्य नहीं कि उसे यह औषधि सिस्टम की दुकान में मिल जाएगी। क्या सिस्टम ने इसे उसके लिए तैयार किया था? कहने का तात्पर्य यह था कि वह भविष्य में अन्य लोगों को प्रशिक्षित कर सकता था। आखिरकार जहां तक व्यवस्था का सवाल है, सभी जीवित चीजें पालतू जानवर थीं। वह दूसरों के पालतू जानवरों को प्रशिक्षित कर सकता था और दूसरों को तुरंत प्रशिक्षित कर सकता था। लेकिन उसे पहले ड्रीम इंड्यूसर रखना होगा। मुझे एक कोशिश करने दो। यदि यह काम करता है तो जब मुझे दूसरा ड्रीम इंड्यूसर मिलेगा तो मैं उस पर इसका उपयोग कर सकता हूँ।
वरुण ने खुद से कहा। वह अकादमी में पढ़ने वाली लड़की के बारे में सोच रहा था। यदि प्रशिक्षण का प्रभाव बरकरार रखा जा सके तो वह अपनी बहन को स्वयं प्रशिक्षित कर सकता था, लेकिन खेती स्थल की स्मृति खो जाती। खटास। वरुण ने टैंग रुयान को बुलाया। तांग रुयान ने अपनी आँखें खोली। उसके चारों ओर हल्की हरी चमक ने उसे लहरों से बचने में मदद की। हाँ, वह उत्सुकता से पूछते हुए वरुण की ओर मुड़ी। यहाँ आ जाएँ। मेरे पास आपके लिए कुछ अच्छा है। जब उसने ये शब्द कहे तो उसे एहसास हुआ कि वे उसके कानों में थोड़े अजीब लग रहे थे। उह, तांग रुयान के चेहरे पर प्रसन्नता के भाव थे। अच्छी बात है। क्या वरुण मुझे एक जानवर राजा देने जा रहा है? उसने कई बार वरुण को बीस्ट किंग बेचते देखा था। यह अजीब नहीं था अगर वरुण ने अचानक एक जानवर राजा को देने का फैसला किया। आखिरकार वरुण व्यावहारिक रूप से उन सस्ते विक्रय मूल्यों पर पशु राजाओं को दे रहा था। जल्द ही उसे अपनी खेती याद आ गई। वह सातवीं रैंक पर थी। वह किसी जानवर राजा के साथ अनुबंध पर हस्ताक्षर नहीं कर सकती थी। उसकी आँखों की चमक खत्म हो गई। फिर भी उसने प्रशिक्षण बंद कर दिया, उठ गई और वरुण के पास जाने के लिए दौड़ पड़ी। यह क्या है? तांग रुयान ने पूछा। वह एक जानवर राजा के साथ अनुबंध पर हस्ताक्षर नहीं कर सकती थी और वरुण निश्चित रूप से यह जानता था। उसे किसी और चीज के बारे में बात करनी थी। ठीक है, पहले अपनी आँखें बंद करो। यह और भी अजीब लग रहा था। तांग रुयान को भी यह अजीब लगा, लेकिन उसने वैसा ही किया जैसा उसे बताया गया था। वरुण ड्रीम इंड्यूसर निकालने ही वाला था कि वह बेहोश हो गया। पहली बार उसने देखा कि वह लड़की काफी खूबसूरत थी। हो गया? तांग रुयान ने पूछा। वह शर्मा रही थी। बिल्कुल अभी वरुण वापस होश में आया और उसने तुरंत ड्रीम इंड्यूसर निकाल लिया। वह एक विचित्र सुनहरी गोली थी जिस पर कुछ विशेष रेखाएँ अंकित थीं। जब वरुण ने इसे खरीदा तो उन्हें आवेदन का तरीका बताया गया था। उसने तांग रुयान की नाक के नीचे गोली कुचल दी और गहरे लाल रंग की धुंध निकल आई जो तांग रुयान की नाक में घुस गई। वह क्या था? तांग रुयान अपनी आँखें खोलना चाहती थी। कोई बात नहीं, अब आप अपनी आँखें खोल सकते हैं। वरुण को राहत मिली कि उसने गोली को पूरी तरह सोख लिया था। तांग रुयान ने उत्सुकता से पूछा, वह सुंदर गंध क्या है? कुछ नहीं, मैं तुम्हें कहीं ले चलने जा रहा हूं। मेरे साथ आओ, वरुण ने कहा। वह अभी भी अनिश्चित था, इसलिए उसने सिस्टम से दोबारा पूछा, क्या आप आश्वस्त हैं कि यह काम करेगा? हाँ, व्यवस्था पक्की थी। वरुण को सिस्टम पर भरोसा करना पड़ा। वह तांग रुयान को पालतू जानवर के कमरे में ले गया। उसने उन पालतू जानवरों में से एक के साथ अनुबंध रद्द कर दिया जिसे वह प्रशिक्षित करने जा रहा था और एक अस्थायी अनुबंध निकाला जिसे उसने तांग रुयान के माथे पर रख दिया। वह क्या है? तांग रुयान भ्रमित था। अचानक उसे महसूस हुआ कि उसके दिमाग में कुछ घुस रहा है। उसकी अंतरात्मा ने उसे बताया कि वह वरुण के साथ अच्छा व्यवहार करे और वह उस पर भरोसा करना चाहती थी। निकटता की उस अचानक उपस्थिति ने उसके दिल की धड़कन तेज कर दी। वरुण ने कहा, इसे एक सपना समझें। उसने एक गहरी सांस ली। उन्होंने दिव्यलोक में जाने का निर्णय लिया।
वह उस देवत्व की दुनिया में गोधूली के लिए देवी को ढूँढने में असफल रहा था, जहाँ वह पहले गया था। वह दूसरे स्थान पर जा रहा था ताकि वह खोज जारी रखते हुए पालतू जानवरों को प्रशिक्षित कर सके। भंवर प्रकट हुआ और वरुण और तांग रुयान को अंदर ले गया। यह एक मध्यम दर्जे का खेती स्थल भी था। उनके उतरते ही वरुण को अपने चारों ओर गहन दैवीय ऊर्जा का एहसास हुआ। उसकी कोशिकाओं में भंवर सक्रिय होने लगे, जो दिव्य ऊर्जा को अंदर खींच रहे थे। हम कहाँ हैं? तांग रुयान यह जानकर चकित रह गई कि वह पूरी तरह से अपरिचित दुनिया में थी। जब उसने अपनी आँखें खोली तो वह एक पूरी तरह से अलग दुनिया में कैसे दिखाई दे सकती थी? क्या हुआ? वरुण ने नहीं बताया। उन्होंने बस इतना कहा, मेरे साथ आओ। उन्होंने तीन पालतू जानवरों, inferno dragon, dark dragon hound और पर्पल पाइथन को बुलाया। जहाँ तक छोटे कंकाल की बात है, वह उसे केवल तभी बुलाएगा जब अत्यंत आवश्यक हो। आपका पालतू जानवर। वरुण तांग रुयान को अपने युद्ध के पालतू जानवरों को बुलाने के लिए कहने ही वाला था कि तभी उसे कुछ सूझा। क्या उसके युद्ध पालतू जानवरों को उसके राज्य में पुनर्जीवित किया जा सकता है? नहीं, सिस्टम ने तुरंत उत्तर दिया, उनकी मौतें वास्तविक होंगी। आपका अनुबंध केवल उसके साथ है, उसके लड़ाकू पालतू जानवरों के साथ नहीं। वरुण को इस बात से ज़्यादा हैरानी नहीं हुई। जैसा यदि तांग रुयान के युद्ध पालतू जानवरों को वहाँ प्रशिक्षित किया जा सकता है तो वह उसे भविष्य में अपने साथ और अधिक पालतू जानवरों को ले जाने के लिए अपना वाहक बनने के लिए कहेगा। उसे याद आया कि जोआना के युद्ध के पालतू जानवर खेती स्थलों पर भी पुनर्जीवित नहीं हो सके। चल दर, वरुण ने कहा। वे एक घने जंगल में थे, एक विशाल जंगल। सर्वत्र फैली दैवी शक्ति के अतिरिक्त उसे हवा में रक्त की गंध भी महसूस हो रही थी। वहाँ अवश्य ही जानवर या देव जाति के सदस्य होंगे। क्या? तांग रुयान अभी भी अपने सदमे से बाहर नहीं आई थी। वरुण तो जा ही रहा था, वह जल्दी से वहाँ पहुँची और फिर पूछा, यह कौन सी जगह है? हम यहाँ कैसे आए? आपको बस यह जानने की ज़रूरत है कि यह आपके लिए लड़ने की जगह है, वरुण ने पीछे मुड़कर न देखते हुए जवाब दिया। जल्द ही उसने ज़मीन पर कुछ विशाल जानवरों के निशान देखे। जानवरों ने कुछ पत्तियों को कीचड़ में कुचल दिया था। चल दर, वरुण ने ट्रैक का अनुसरण किया। तांग रुयान अवाक रह गया। वरुण की बातें आदेश जैसी नहीं लगीं। उसे लग रहा था कि वह उसकी बातों का सहज भाव से पालन करेगी। वाह! उसने अपनी शक्तियों को उजागर करते हुए और एक अन्य गुप्त कौशल, शैडो ट्रेसिंग का उपयोग करते हुए उसका पीछा किया। वह बहुत तेज गति से यात्रा कर सकती थी और आठवीं श्रेणी के जानवरों से भी बच निकलने में सक्षम थी। जल्द ही उसे एहसास हुआ कि वरुण उससे और भी दूर होता जा रहा है। रुको, वह चिल्लाई और जल्दी से आगे बढ़ गई। वरुण नहीं रुके। वह तांग रुयान को प्रशिक्षित करने के लक्ष्य के साथ एक नामित युद्ध योद्धा के रूप में यात्रा कर रहा था। आधा घंटा बीत गया। अचानक वरुण को लगा कि वह किसी का निशाना बन गया है।
जानकार और अनुभवी होने के कारण वरुण ने तुरंत पहचान लिया कि उसका सामना एक समुद्री राज्य के जानवर राजा से हो रहा है। थोड़ा बहुत शक्तिशाली, लेकिन यह काम करेगा। वरुण नहीं रुके। जल्द ही वह पटरियों का अनुसरण करता हुआ एक सड़क के अंत तक पहुँच गया जो नष्ट हो चुकी थी। वहाँ एक राक्षस खड़ा था, उसे घूर रहा था। जानवर को एहसास हो गया था कि कोई चीज उसका पीछा कर रही है और वह मजबूत नहीं है। इसलिए विशालकाय ने इसके लिए इंतजार करना बंद कर दिया। शिकारी, भाड़ में जाओ। जानवर ने इंसान को देखा और देवताओं की भाषा बोली। वरुण ने जोआना से देवताओं की भाषा सीखी थी, इसलिए वह समझने में सक्षम था। फिर भी उस राक्षस का उच्चारण थोड़ा अजीब लग रहा था। उसे खत्म कर दो। वरुण ने ग्राहकों के लड़ाकू पालतू जानवरों और पर्पल पाइथन को पहले जानवर राजा से लड़ने के लिए कहा। जहाँ तक इन्फर्नो ड्रैगन और डार्क ड्रैगन हाउंड का सवाल है, वरुण ने उन्हें रिलीज नहीं किया। दोनों के संयुक्त प्रहार से जानवर राजा बच नहीं पाता। तुम भी जाओ, वरुण ने हांफते हुए तांग रुयान से कहा। वह अभी आई थी, उसने अपने हाथ अपने घुटनों पर रख लिए और जोर जोर से सांस लेने लगी। उसने वरुण की बातें सुनी और राक्षस की ओर देखने लगी। एक जानवर राजा? हाँ, जाओ और इसे मार डालो, वरुण ने कहा। तांग रुयान ने उसकी ओर घूरकर देखा। उसे आश्चर्य हुआ कि क्या उसने यह गलत सुना है। क्या उसने मुझसे बस यही कहा था कि जाओ और उस जानवर राजा को मार डालो? वह उसे नापसंद करने ही वाली थी कि तभी अंदर से किसी ने उससे कहा कि उसे ध्यान भटकाने वाली सभी चीजें छोड़ देनी चाहिए और हो सकता है वरुण सही था और उसे इसे आजमाना चाहिए। लेकिन वह एक जानवर राजा है। जीवित रहने की इच्छा जागृत हुई। उसने खुद को उस अजीब स्थिति से मुक्त किया और कहा, मैं मैं केवल सातवीं रैंक पर हूं। मैं केवल उन पालतू जानवरों को धीमा कर दूंगा। डरो मत, बस जाओ। मौतों के बारे में चिंता मत करो, वरुण ने ठंडे स्वर में कहा। जब पालतू जानवरों को प्रशिक्षण देने की बात आती थी तो वह हमेशा क्रूर होता था। तांग रुयान इनकार करने ही वाली थी कि उसे जलन महसूस हुई। उसे एहसास हुआ कि अगर उसने उसके आदेशों का पालन नहीं किया तो वह मर जाएगी। क्या वह मुझे मार डालेगा? तांग रुयान को शायद ही इस पर विश्वास हुआ। लेकिन जब वरुण स्टोर पर थे तब से वह बहुत अलग दिख रहे थे। वह ऐसा आदमी नहीं था जो मजाक करेगा। वह चौंकी और उसने अपना मन बना लिया। उसने उस हताश लड़ाई में लड़ने के लिए अपने लड़ाकू पालतू जानवरों को बुलाने की तैयारी की। जैसे ही भंवर उसके पीछे खुला, वरुण ने कहा, तुम्हें खुद पर भरोसा करना होगा। अपने युद्ध पालतू जानवरों का उपयोग न करें। टैंग परिवार से सीखे गए कौशल पर भरोसा करें। मुझे आप पर विश्वास है। तांग रुयान गुस्से में था। दरअसल टैंग परिवार ने कई कौशल जुटाए थे, लेकिन एक जानवर राजा का सामना करने के लिए कोई भी कौशल पर्याप्त नहीं होगा। वरुण अथक थे। उसने अपने होंठ चबाए। अचानक उसे लगा जैसे वह जल्दबाजी में कोई निर्णय ले रही हो। अगर तुम चाहते हो कि मैं मर जाऊं तो ठीक है।
उसने अपना डर छोड़ दिया और एक बार फिर शैडो ट्रेसर के साथ वह जानवर राजा की ओर बढ़ी। युद्ध के पालतू जानवर राक्षस की घेराबंदी कर रहे थे। तथ्य यह है कि वे निचले प्राणी उस पर हमला करने की कोशिश कर रहे थे, जिससे जानवर राजा क्रोधित हो गया था। अपमानित महसूस करते हुए जानवर राजा दहाड़ने लगा। नरक में सड़ांध। पशु राजा देवताओं की भाषा बोलता था। स्वर्णिम ऊर्जा का प्रवाह फूट पड़ा। वरुण के ग्राहकों के तीन पालतू जानवर पीछे की ओर उड़ गए। यदि प्रशिक्षण का पिछला दौर न होता तो तीनों पालतू जानवर मर गए होते। बैंगनी अजगर एकमात्र पालतू जानवर था जो जानवर राजा के बगल में खड़ा रहा। सांप की शल्क ऊपर उठी हुई थी। जैसे ही जानवर राजा ने अपनी ऊर्जा प्रकट की, बैंगनी अजगर ने उसकी ढाल पर हमला कर दिया। अजगर ने अपना सिर हिलाया और तेजी से जानवर राजा के पास आया और उसे लपेट लिया। अपने प्रचुर युद्ध अनुभव के कारण पर्पल पायथन फुर्तीला था। जानवर राजा ने उसे पकड़कर टुकड़े टुकड़े करने की कोशिश की, लेकिन तराजू बहुत चिकना था। तांग रुयान भी जानवर राजा के पास पहुँच गई थी। उस विशाल आकृति को देखकर उसका दृढ़ संकल्प डगमगा गया। उसने वरुण की बातों के बारे में सोचा। फिर वह चिल्लाई और जानवर राजा की ओर लपकी। टकराना। जानवर राजा चिल्लाया। ध्वनि प्रभाव ने उस ऊर्जा ढाल को तोड़ दिया जिसे तांग रुयान ने अभी उठाया था, यहाँ तक कि ग्लास बुलवार भी विफल हो गया। अगले ही पल वह सैकड़ों मीटर दूर पाई गई, मुश्किल से सांस ले रही थी। वरुण ने भौहें सिकोड़ लीं। वह उससे मिलने गया। उन्होंने कहा, चलते रहो। तांग रुयान की खांसी से खून निकला। वरुण ऊंचाई से नीचे उसे देख रहा था। उसे उसके चेहरे पर कोई गर्मजोशी या दयालुता नहीं मिली, केवल ठंडक मिली। वह हँसी। उसने अपना हाथ जमीन पर रखा और धीरे धीरे ऊपर रेंगने लगी। यहाँ तक कि खड़ा होना भी उसके लिए बहुत दर्दनाक और बहुत अधिक काम वाला था। उसने अपना सिर झुकाया और कहा, यदि तुम मेरी मृत्यु चाहते हो तो मैं तुम्हारी इच्छा पूरी कर दूंगी। उसने उसकी आंखों में देखा। उसकी आंखों की कोमलता और स्नेह ने वरुण को स्तब्ध कर दिया। फिर उन्हें याद दिलाया गया कि तांग रुयान एक इंसान था, कोई पालतू जानवर नहीं। या पालतू जानवर वैसे जानवर नहीं थे जैसा उसने सोचा था, उनमें भी भावनाएं थीं। बात बस इतनी थी कि वे तांग रुयान की तरह अपनी भावनाएं नहीं दिखा सके। यह था। वास्तव में ऐसा है। वरुण ने अपने मन में दोहराया कि कैसे इन्फर्नो ड्रैगन और डार्क ड्रैगन हाउंड उसके आदेश के तहत बार बार मौत की ओर दौड़ेंगे। वे दृढ़ निश्चयी, इच्छुक थे और उन्होंने उस पर भरोसा किया। उसने खामोशी से जवाब दिया। रास्ते में वह बहुत अधिक स्नेह से घिरा रहा। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि इन्फर्नो ड्रैगन दूसरी दुनिया के स्वर्गीय राजा का सामना करने पर भी पीछे नहीं हटेगा। इन्फर्नो ड्रैगन खेती स्थलों पर उसके लिए खुद को बलिदान करने को तैयार था और हमेशा से ऐसा ही था। यह स्वर्गीय राजा से क्यों डरेगा? क्या इसी तरह तुमने मेरे लिए अपनी भावनाएं प्रकट की? वरुण ने पलटकर इन्फर्नो ड्रैगन और डार्क ड्रैगन हाउंड को देखा जो दूर बैठे उब रहे थे।
इन्फर्नो ड्रैगन अपनी पीठ खुजा रहा था और डार्क ड्रैगन हाउंड ज़मीन पर कीड़े ढूंढ रहा था। दोनों को चल रही लड़ाई में कोई दिलचस्पी नहीं थी, क्योंकि उन्होंने बहुत अधिक अनुभव किया था। वरुण ने दूसरी ओर देखा। जाओ, उसने तांग रुयान से फिर कहा। उस पल तांग रुयान की आँखों की चमक कम हो गई थी। वरुण ने यह देखा लेकिन कुछ नहीं कहा। वह समझ गया था कि वह उस पर भरोसा करती है और वह जो आदेश देगी वह करने को तैयार है। लेकिन वह उसे निराश नहीं करेगा, तब भी नहीं जब उसे उसे नुकसान पहुंचाना पड़े। आखिरकार उसकी मृत्यु वास्तविक नहीं होगी। उसका दर्द इसलिए था ताकि वह जीवित रह सके। यही जीवन का नियम था। तैन रुयान ने वरुण पर आखिरी नज़र डाली लेकिन कुछ नहीं कहा। वह घूमी और पशु राजा के पास चली गई, फिर जॉगिंग की और फिर चिल्लाते हुए दौड़ा। टकराना। जिस क्षण वह जानवर राजा के पास पहुँची, वह धूल में मिल गई। वरुण ने उसे मरते हुए देखा, फिर उसने उसे पुनर्जीवित करने का आदेश दिया। जल्द ही तांग रुयान मौके पर प्रकट हुआ, बिल्कुल नए जैसा। उसने खुद को घूर कर देखा, उसे आश्चर्य हुआ, उसके घाव दूर हो गए और यहाँ तक कि उसकी थकान भी दूर हो गई। जाना वरुण ने दोहराया। तांग रुयान वापस होश में आ गई, लेकिन उसे अभी भी नहीं पता था कि क्या हो रहा था। क्या इनमें से कुछ भी वास्तविक है? उसे आश्चर्य हुआ कि क्या वह सपना देख रही थी। वह संभवतः उस अनोखी जगह पर कैसे पहुँची होगी? उसकी भी मौत हो गई थी। लेकिन फिर वह जीवित हो उठी। यह एक सपना होना ही था। उसे याद आया कि जब वरुण स्टोर पर था तो वह किस तरह अलग था। वह आश्वस्त थी। यह सिर्फ़ एक सपना था। यदि यह वास्तव में एक सपना था तो डरने की कोई बात नहीं थी। इसे खत्म करें। तांग रुयान ने एक बार फिर दिग्गज पर हमला किया। जल्द ही वह मर गई और जीवन में लौट आई। दोबारा और दोबारा और दोबारा। तांग रुयान और अधिक उत्साहित हो रहा था। वह एक सपना था। लेकिन सपना बहुत यथार्थवादी था। वह वहाँ जो चाहे कर सकती थी। हाँ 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 नरक में जाओ। जानवर राजा। चलो, मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि मैं तुम्हें कैसे कुचलने जा रहा हूँ। अरे यार, मेरे लिए मुस्कुराओ। उसकी तेज और जंगली हँसी जंगल में गूंज उठी। तांग रुयान बार बार खुद को जानवर राजा पर फेंकती थी। यद्यपि प्रत्येक प्रयास उसके मरने के साथ समाप्त होता, फिर भी वह अधिक उत्साहित और अधिक रोमांचित होती जा रही थी। वरुण, लड़की के अचानक बदलाव ने वरुण को चौंका दिया। उसके हृदय की तलहटी में एकत्रित वह गहरी भावना लुप्त हो गई थी। मैं बहुत ज़्यादा सोच रहा होगा। वह लड़की अपने सामान्य दैनिक जीवन में बहुत नारी जैसी थी। क्या हुआ? अच्छी तरह लड़ो, यह मत सोचो कि तुम कुछ भी कर सकते हो सिर्फ़ इसलिए कि तुम मरोगे नहीं। पालतू जानवरों से सीखें। वरुण को उसे अनुशासित करना पड़ा। तांग रुयान ने खर्राटा लिया। मुझे मत बताओ कि क्या करना है।
मैं यहाँ का बॉस हूँ। वैसे भी जानवर राजा अभी भी यहाँ क्यों है? मुझे अपने मन में एक विचार के साथ इसे मारने में सक्षम होना चाहिए। बार बार दर्जनों बार मौतों के बाद तांग रुयान ने लड़ाई को और अधिक गंभीरता से लिया। भले ही वह फिर से जीवित हो जाएगी, लेकिन उसकी मृत्यु हमेशा दुखद होगी। उसने सपने में हेराफेरी करने के लिए हर तरह की दिमागी तरकीबों का इस्तेमाल करने की कोशिश की, लेकिन उसे एहसास हुआ कि यह काम नहीं करेगा। उसे वरुण के निर्देशों का पालन करना पड़ा और बार बार जानवर राजा से लड़ना पड़ा। वह उसके लिए किसी जानवर राजा से लड़ने का पहला मौका था। बार बार की असफलता में उसे धीरे धीरे कुछ मजा मिलने लगा। चूँकि वह मर नहीं रही थी, वह जानवर राजा की ताकत का अनुभव करने में सक्षम थी और जितनी देर तक वह जीवित रहने में सक्षम थी, उतना ही बेहतर वह जानवर राजा के तरीकों की अभ्यस्त हो सकती थी। वह तेजी से आगे बढ़ने के एहसास में डूबी हुई थी। तांग रुयान ने सोचा, मैं केवल अपने सपनों में ही एक जानवर राजा से युद्ध कर सकता हूँ। आधे घंटे बाद अन्य पालतू जानवरों के साथ और कई लोगों की मौत के बाद तांग रुयान ने अंतः जानवर राजा को उसकी मौत के लिए खींच लिया था। जानवर राजा मूर्ख नहीं था। यह निर्धारित करने के बाद कि उन चीजों को नहीं मारा जा सकता, युद्ध के पालतू जानवर ने भागने का फैसला किया। हालांकि पर्पल पाइथन इसके लिए खड़ा नहीं होगा। फिलहाल पर्पल पाइथन की लड़ाकू ताकत तेरह अंक तक पहुंच गई थी। जब जानवर राजा भागने के संकेत दिखाता था तो पर्पल पाइथन उसे फंसा लेता था और अंतः टीम वर्क पर भरोसा करके उसे मार डालता था। बाद में वरुण ने तांग रुयान को लिया और दबाव डाला। जल्द ही उनका सामना एक और जानवर राजा से हुआ। पिछली लड़ाई काफी देर तक चली थी कि आसपास के अन्य जानवर सतर्क हो गए। वरुण त्वरित निर्णय पर पहुंचे। तांग रुयान और ग्राहकों के लड़ाई के पालतू जानवर वे थे जो लड़ाई करते थे, जबकि इन्फर्नो ड्रैगन और डार्क ड्रैगन हाउंड किनारे पर इंतजार करते थे, जब आवश्यक हो तो कूदने के लिए तैयार होते थे। समय बीत गया। वरुण, तांग रुयान और युद्ध के पालतू जानवर उस जंगल में आगे बढ़ते हुए खेल रहे थे। उन्होंने कई जानवरों को मार डाला था और उनमें से अधिकांश महासागर राज्य के जानवर राजा थे, कुछ नौवीं श्रेणी के जानवर थे। बाद में उनका सामना दो शून्य राज्य पशु राजाओं से हुआ। जब वे जंगल के किनारे पहुंचे तो उन्हें नौवें स्थान पर एक और जानवर का सामना करना पड़ा। उस समय वरुण ने अपने किसी भी पालतू जानवर को बाहर नहीं भेजा और तांग रुयान, जो सबसे कमजोर था, को अकेले ही जानवर से लड़ने के लिए कहा। सातवीं रैंक बनाम नौवीं रैंक। पांच मौतों के बाद तांग रुयान ने आखिरकार उस जानवर को मार डाला जो नौवें रैंक के निचले स्थान पर था। कुछ ही दिनों में तांग रुयान ने छलांग और सीमा से प्रगति की थी। हालांकि वह तांग परिवार से थी और उसने कई गुप्त कौशल सीखे थे, लेकिन इंसानों की किस्मत में जानवरों से कमजोर होना तय था। उनका सामना नौवें दर्जे के एक और जानवर से हुआ। एक युद्ध पालतू योद्धा को उसी रैंक के जानवर को हराने के लिए अपने पालतू जानवरों पर निर्भर रहना होगा। हालांकि तांग रुयान पहले से ही खुद पर भरोसा करने और नौवीं रैंक के जानवर को मारने में सक्षम थी। उसके एकत्रित अनुभव ने उसे खतरे के प्रति और अधिक संवेदनशील बना दिया। मृत्यु और पुनरुत्थान के दौर के बाद उसकी क्षमता उजागर हुई। तुम्हें पांच बार मरना पड़ा। यह अच्छी बात नहीं है, वरुण ने सिर हिलाया।
वह परिणाम से खुश नहीं था। अन्य युद्ध पालतू जानवरों के लिए कई दिनों के प्रशिक्षण के बाद उन्हें अधिकतम तीन प्रयासों के बाद उसे मारने के लिए उस जानवर की खामियां मिल गई होंगी। उन्हें यह स्वीकार करना पड़ा कि युद्ध के पालतू जानवर मनुष्यों की तुलना में अधिक बोधगम्य होते हैं। टैंग रुयान ने वरुण की ओर देखा जिसने अभी अभी उसे डांटा था। मैं सातवीं रैंक पर हूं। यह पहले से ही आश्चर्यजनक है कि मैं जानवर को भगा सकता हूं। वरुण ने शांति से उत्तर दिया, इसमें आश्चर्यजनक क्या है? जब मैं सातवीं रैंक पर था तो मैं उस जैसे आदमी को एक मुक्के से मारने में सक्षम था। तांग रुयान ने देखा कि स्थिति अनुचित थी। क्या आपको लगता है कि हर कोई आपके जैसा है? आप सनकी हैं। वैसे भी आप कौन से राज्य से हैं? मैंने सुना है कि पौराणिक रैंक के अलग अलग राज्य हैं। वह उत्सुक थी। वरुण परलोक के स्वर्गीय राजा जैसे राक्षस को हराने में सक्षम थे और एक जानवर राजा को भी आसानी से हरा सकते थे। उसे महान रैंक पर होना था, हालांकि वह इसके लिए थोड़ा छोटा हो सकता था। निःसंदेह, यदि वह महान पद पर न होते हुए भी अन्य विश्व के स्वर्गीय राजा को हरा सकता है तो यह अपमानजनक होगा। मैं अभी अभी शीर्षक वाली रैंक पर पहुंचा हूं, वरुण ने जवाब दिया, अपनी ऊर्जा बचाएं। इस बारे में सोचें कि आप एक जीवन के साथ अगले जानवर को कैसे हरा सकते हैं। शीर्षक, आप किसे मूर्ख बना रहे हैं? तांग रुयान ने जवाब दिया, जब तुम मेरे सपने में हो तब भी तुम झूठे हो। कितना घटिया व्यक्ति है। वरुण हैरान था। उसके दिमाग के अंदर क्या चल रहा है? इसके अलावा वह कब से मेरी तरह चुटीली लगने लगी? इसके अलावा मैं मेरे जैसा क्यों कहूंगा? बचाओ, चलो चलें। वरुण बहस जारी रखने के मूड में नहीं थे। तांग रुयान ने अपने होंठ मोड़े। वे जंगल छोड़कर आगे बढ़ गए। वरुण ने सोचा कि अगर उसे कोई शहर मिल जाए तो वह उस देवी के बारे में पूछ सकेगा जिसका सांझ इंतजार कर रहा था। समय तेजी से बीत गया। वरुण उस क्षेत्र में देवी को ढूंढने में असफल रहे। उन्होंने एक और देवत्व स्थल चुना और तांग रुयान को फिर से अपने साथ ले गए। वह अपने साथ कुछ ग्राहकों के पालतू जानवर भी ले गया। तांग रुयान उस प्रकार के प्रशिक्षण का आदी हो गया था। जिस समय वह स्टोर पर था, वरुण उसे अपने कॉन्ट्रैक्ट वाले स्थान में खींच लेता था और उसे स्टोर देखने की अनुमति नहीं देता था। चूंकि उसने सोचा कि वह सपना देख रही है, उसे विश्वास था कि वह इसका उपयोग अपने लाभ के लिए कर सकता है। इससे उसकी याददाश्त मिटाना आसान हो जाएगा। बाद में अगर वह कुछ सोचती और उससे पूछती तो वह सीधे इनकार कर देता और उसके पास कोई सबूत नहीं होता। वे जिस दूसरे स्थान पर गए वहां का वातावरण कठोर था। हर जगह खंडहर थे। ऐसा लग रहा था मानो एक भीषण युद्ध खत्म हो गया हो। उन्होंने न केवल देवताओं के बल्कि जानवरों के भी अवशेष देखे। उन्होंने उस स्थान का पता लगाया। जब भी वे देवताओं के किसी समूह से लड़ते हुए मिलते तो वे कूद पड़ते और पहले वाले की मदद करते। देवताओं की मदद करने के बाद वरुण उनमें से कुछ से परिचित हो गए और उन्होंने देवी के बारे में पूछा। दैवीय ऊर्जा का उपयोग करके उनकी एक छवि बनाई, लेकिन उन्होंने उन्हें नहीं पहचाना। उनकी दयालुता का बदला चुकाने के लिए देवताओं ने वरुण को अपने शहर में आने के लिए आमंत्रित किया, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। वह वहां प्रशिक्षण के लिए आया था, आराम से यात्रा करने के लिए नहीं।
वरुण को पता चला कि वॉयड बग के आक्रमण के कारण देवताओं और जानवरों के बीच संतुलन बिगड़ गया था। उन कीड़ों ने जानवरों के साथ काम किया और देवताओं को भगा दिया क्योंकि उन्होंने उस जगह पर पूरी तरह कब्जा करने की कोशिश की थी। जानवरों का नेता स्टार रैंक पर एक जानवर राजा था। वरुण ने जानवर राजा के स्थान के बारे में पूछा, फिर देवताओं को अलविदा कहा और जानवर राजा के पास गए। रास्ते में उन्होंने देवताओं और जानवरों के बीच कई युद्ध देखे। उन्होंने युद्ध के पालतू जानवरों और तांग रुयान के लिए प्रशिक्षण के रूप में भी मदद की पेशकश की। जब उनका सामना शून्य राज्य के जानवरों से होता था तो वह तांग रुयान को निरीक्षण करने के लिए कहते थे और इन्फर्नो ड्रैगन और डार्क ड्रैगन हाउंड को लड़ने देते थे। शून्य राज्य के जानवर राजा अंतरिक्ष के प्राथमिक कौशल का उपयोग करना शुरू कर सकते हैं और तांग रुयान जैसे व्यक्ति को तुरंत मार सकते हैं। उससे उसे कोई अनुभव प्राप्त नहीं होगा। आठवें दिन तक वरुण को स्टार रैंक जानवर राजा का स्थान मिल गया। यह एक रेगिस्तान था जिस पर पूरी तरह से जानवरों और कीड़ों का कब्जा था। वरुण यहाँ उक्त जानवर राजा को मारने के लिए नहीं, बल्कि प्रशिक्षण के लिए सबसे अच्छी जगह ढूँढने के लिए आया था। क्षेत्र में इतने सारे जानवरों और कीड़ों के साथ वरुण ने तांग रुयान और सभी युद्ध पालतू जानवरों को इसमें शामिल होने के लिए कहा। छोटे कंकाल को छोड़कर सभी। छोटा कंकाल एक शून्य राज्य जानवर की तुलना में बहुत अधिक शक्तिशाली था। ऐसे प्राणी के खिलाफ लड़ाई को केवल लिटिल स्केलेटन के लिए वार्म अप अभ्यास के रूप में गिना जाएगा। दसवें दिन वे स्टार रैंक जानवर राजा के पास पहुँचे, जिसने वॉयड बग्स के साथ समझौता किया था। जानवर राजा एक कनखजूरा था जो एक हज़ार मीटर से अधिक लंबा था, जिसके सुनहरे तराजू थे। कनखजूरे ने कई देवताओं को खा लिया था। विशाल कीट स्टार रैंक पर था और उसके शरीर से लीक हुई ऊर्जा ने उसे पहले ही तनावग्रस्त कर दिया था। उसके लिए सौभाग्य की बात है कि यह पहली बार नहीं था जब वह ऐसे प्राणी से मिला था। उन्होंने एक बार एक बैंगनी ड्रैगन देखा था जो स्टार रैंक पर था। वह जल्द ही खुद को संभालने में सक्षम हो गया। लेकिन तांग रुयान और अन्य युद्ध पालतू जानवरों के मामले में ऐसा नहीं था। वे सब भय से कांप रहे थे, कुछ तो जमीन पर गिर भी पड़े। वरुण को चिंता नहीं हुई, तांग रुयान और अन्य युद्ध पालतू जानवरों के लिए यह एक दुर्लभ मौका था। यदि वे वास्तविक दुनिया में होते तो स्टार रैंक प्राणी के इतने करीब रहने से उनकी मृत्यु हो गई होती। लेकिन वे ऐसे प्राणी को करीब से देखने में सक्षम थे। यह उनके दिमाग और इच्छाशक्ति के लिए प्रशिक्षण था। वरुण ने लिटिल स्केलेटन को बुलाया और तांग रुयान और अन्य पालतू जानवरों को आसपास के जानवरों से लड़ने के लिए कहा, जबकि वह और लिटिल स्केलेटन जानवर राजा से निपट रहे थे। मृत्यु और पुनरुत्थान बारी बारी से होते रहे। आखिरकार उनका समय खत्म हो गया। जब वे जाने वाले थे, पहले की तरह वरुण ने तांग रुयान को अपने संपर्क स्थान पर रखा। पशु राजा वरुण के पुनर्जीवित होने के कारण उसे मारने में असमर्थ था। वरुण और छोटा कंकाल भी जानवर राजा को मारने में असमर्थ थे। आखिरकार वे बहुत कमजोर थे। छोटा कंकाल अभी तक फेट स्टेट में नहीं था। एक स्टार रैंक प्राणी को हराना कुछ ज्यादा ही था। जब वरुण तांग रुयानिल्स को कहीं और ये दो बेस सिटी में प्रशिक्षण दे रहे थे। तांग परिवार परिसर वह सभी आधार शहरों में से सबसे समृद्ध और सबसे ग्लैमरस जगह थी ये दो।
संपूर्ण ये दो बेस सिटी में तांग परिवार निश्चित रूप से सबसे प्रभावशाली परिवार था। टैंग परिवार के लिए धन्यवाद, ये दो बेस सिटी अग्रणी क्लास ए बेस शहरों में से एक बनने में सक्षम था। बेस सिटी और टैंग परिवार एक दूसरे से घनिष्ठ रूप से जुड़े हुए थे। जब जानवर बेस सिटी पर आक्रमण करने आते थे तो टैंग परिवार बड़ी मदद की पेशकश करता था। फिलहाल टैंग परिवार की आवश्यकता के अनुसार शहर के द्वार बंद कर दिए गए थे। यात्रियों से पूछताछ की जा रही थी। अन्य आधार शहरों के साथ व्यापार रुक गया था। बेस सिटी अपने दरवाजे तभी खोलेगी जब कोई वास्तव में प्रभावशाली ताकत इसकी मांग कर रही हो, अन्यथा बेस सिटी सभी के लिए बंद कर दिया जाएगा। उस रात विशाल टैन फैमिली परिसर में कोई आवाज नहीं थी। मुख्य सदस्य और बुजुर्ग हॉल में एकत्र थे। बुजुर्ग अपनी चंदन की कुर्सियों पर बैठे थे, जबकि मुख्य सदस्य हॉल में खड़े थे।